हाँ जी, गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हो आप लोग? और आज, आज हम स्ट्रेटेजिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट जो कि हमारा सब्जेक्ट है हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। और सर कौन सा चैप्टर पढ़ने जा रहा है? हमारा फर्स्ट चैप्टर, हमारी बुक का फर्स्ट चैप्टर। और सर प्रैक्टिस मैनुअल का, सॉरी स्टडी मटेरियल का कौन सा चैप्टर है, तो ये बेटे आपको साथ साथ दिया रहा है स्टडी मैट में, कोई दिक्कत की बात नहीं। जो मेरी बुक रहेगी उसमें पक्का कंपैरिजन करके बताएगा कि स्टडी मैट जो आईसीएआई ने इश्यू किया उसका कौन सा चैप्टर नंबर है और हमारी बुक का कौन सा चैप्टर नंबर है। खैर पहला जो किया वो किया, क्या किया आपने? Basic of finance. Basic of finance से क्या क्वेश्चन आने हैं? नहीं, पर क्या बेसिक ऑफ फाइनेंस का यूज डेरिवेटिव चैप्टर के लिए होगा? बिल्कुल सही, फॉरेक्स के लिए होगा। उसमें जो चीजें पढ़ा है वो बेस है आपका, और उसी बेस को मैं यूज करूंगा इस चैप्टर में भी, आने वाले बहुत सारे चैप्टर्स में। ठीक है, ओके सर। आगे मैं बहुत सारी चीजें बोल दूं। डेरिवेटिव मुश्किल चैप्टर नहीं है, डेरिवेटिव बहुत बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है, बिल्कुल मजा आ जाएगा। शर्त यह है कि आप अपने दोस्तों की बात ना सुनो या अपने सीनियर की बात मत सुनिएगा। अगर वो ये बोलेंगे कि डेरिवेटिव थोड़ा सा मुश्किल चैप्टर है, बेकार की बात है, या फिर ये बोल सकते कि डेरिवेटिव से क्वेश्चन नहीं आता तो ये और भी बेकार की बात है, या फिर कुछ सेलेक्टेड स्टडी करते हैं ना, वो लोग कहते हैं कि सर डेरिवेटिव छोड़ देना, तो क्यों छोड़ देंगे भाई? सर पहला चैप्टर क्यों उठाया? पहला चैप्टर इसलिए उठाया कि जो मुश्किलें काम, मुश्किल काम है ना, जो मुश्किलें आनी है वो अभी आ जाए और टेंशन खत्म। कहते हैं ऐसा लोग कि डेरिवेटिव सबसे मुश्किल चैप्टर माना जाता है हमारे सब्जेक्ट एसएफएम में। मुझे, मुझे टाइम दीजिए, मैं आपको बता दूंगा कि वाकई बिल्कुल इजी चैप्टर है। चैप्टर का नाम लिखो और चैप्टर का नाम लिखोगे DERIVATIVES. DERIVATIVES, ठीक है, ओके। चलो फटाफट से देख ले डेरिवेटिव क्या चीज है। डेरिवेटिव नाम से लग रहा है, तो नाम से तो कुछ अजीब ही लगता है, एक्चुअल में डेरिवेटिव क्या है? तो सुनो बेटे, क्या आपको स्टॉक मार्केट में जाना है? यस। अगर आपको stock market, Nifty, Sensex, share market में डील करना है, ट्रेडिंग करना है, तो सर जी डेरिवेटिव का नॉलेज जरूरी है।
डेरिवेटिव अगर मैं कहूँ लोग शेयर मार्केट में बर्बाद हो जाते हैं, सुना होगा ना, लोग शेयर मार्केट में बर्बाद हो जाते हैं, तो क्या वो शेयर खरीद, शेयर मार्केट, हम लोग शेयर मार्केट में ट्रेडिंग करने का मतलब क्या समझते हैं मालूम है? शेयर खरीदेंगे, शेयर बेचेंगे। बेटे शेयर खरीदना और शेयर बेचना वो तो बात की बात है। सबसे इंपॉर्टेंट जो मार्केट में बर्बाद होते हैं ना, वो डेरिवेटिव के कारण बर्बाद होते हैं, या फिर जो बहुत स्पीड से कमाते हैं ना, वो डेरिवेटिव के कारण कमाते हैं। और यही मुझे आपको समझाना, शेयर खरीदना और बेचना ये अलग मैटर, और डेरिवेटिव मार्केट में शर्त लगाना, सट्टा खेलना सिखाऊंगा इस चौक। डेरिवेटिव मतलब प्योर सट्टा खेलना, और कैसे खेला जाता है वो मैं आपको यहां समझाऊंगा, ठीक। धीरे धीरे स्टार्ट करेंगे। कुछ लोग एक्सपर्ट भी बच्चे जो देख रहे होंगे मेरा लेक्चर, प्लीज मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं, जब मैं मेरी बात सुना, जब मैं पढ़ाने पढ़ाना स्टार्ट करूंगा तो बेसिक चीजें, कुछ चीजें छोड़ते हुए चलूंगा और लास्ट में उन चीजों को पकड़ लूंगा। लेकिन जिनका एक्सपर्ट नॉलेज है वो जब मेरी शुरू की क्लास देखेगा तो ऑब्जेक्शन ले लेगा, नहीं नहीं ऐसा भी होता है, तो भाई वैसा भी होगा, थोड़ा मुझे आगे बढ़ जाने देना, ठीक है। मैं क्या बोलना चाहता हूं काश आप समझ जाओ। मैं ये बोलना चाहता हूं कि सर जी आप लोग थोड़ा सा मुझे टाइम दीजिए, थोड़ा सा टाइम दीजिए ताकि मैं आपको एक्सपर्ट कर दूं कि डेरिवेटिव क्या होता है, ठीक है सर। तो चलो समझना स्टार्ट करते हैं। और मैं आपसे कह रहा हूं कि मान लो एक पर्सन है, ओके सर, और सर पर्सन का नाम क्या है, ये लो, ये एक पर्सन जिसका नाम है राम, और एक कंपनी है, और कंपनी हमारी फेवरेट कंपनी जिसका नाम है रिलायंस, और रिलायंस के शेयर की अभी जो प्राइस है वो है पाँच सौ रुपए। और राम को लग रहा है कि रिलायंस के शेयर का प्राइस आने वाले तीन महीने बाद बढ़ेगा और 500 से बढ़ के कितना हो जाएगा, रुपीस 550। ये कब होगा बेटे? आज से तीन महीने बाद। आज शेयर की कीमत कितनी है? 500। और आज से तीन माह बाद क्या लग रहा है राम को? राम को ऐसा लग रहा है कि आज से तीन महीने बाद शेयर की कीमत 550 हो जाएगी। क्या किसी भी चीज का एस्टिमेशन लगा सकते हैं? यस, अनुमान लगाया जा सकता है। मैं आपको बेसिक ऑफ फाइनेंस में समझा चुका हूं कि एक अंदाजा तो लगा ही सकते कि यार बहुत ज्यादा प्रोबेबिलिटी कि शेयर की प्राइस 550 हो जाएगी। साहब, सीए साहब, राम को प्रॉफिट कमाना है, प्रॉफिट कैसे कमा सकता है राम? एक सिंपल सा क्वेश्चन है, सिंपल सा आंसर आपका यही होगा। सर एक काम करना चाहिए, राम को आज शेयर खरीद लेना चाहिए। मान लो शेयर कहां गया ये, आज शेयर खरीद लेते सर, कितने का शेयर खरीदेंगे बेटे, कितने रुपए का आज मार्केट से शेयर खरीदेंगे? रिलायंस का सर 500 का शेयर खरीदेंगे, ओके। उसके बाद, उसके बाद सर 3 महीने तक इंतजार करेंगे, वेट करेंगे, और 3 महीने बाद ये जो शेयर हमने खरीद के रखा है इसको हम 3 महीने बाद क्या प्राइस हो जाएगी, 550, तो 550 रुपए में बेच देंगे। कितने रुपए का प्रॉफिट हो जाएगा, 50 रुपए का प्रॉफिट हो जाएगा। ठीक है, मैं ये डेरिवेटिव की डेफिनेशन समझाने वाला हूं, बस मुझे टाइम दीजिए। यहां तक बात समझ में आ गई? यस सर। अगर मान लो आज से 3 महीने बाद राम ने शेयर खरीद लिया जी, कितने का खरीदा, 500 का। क्या सोच के कि शेयर की कीमत कितनी हो जाएगी, 550। और जब वो इंतजार कर रहा, भगवान से प्रार्थना करना, भगवान भगवान शेयर का प्राइस बढ़ा दीजिए बढ़ा दीजिए, और 3 महीने बाद भगवान ने उनकी नहीं सुना और शेयर का प्राइस 300 रुपए हो गया। 500 की उम्मीद थी, 500 नहीं हुआ, 550 की उम्मीद थी, 550 नहीं हुआ, 300 रुपीस हो गया। तो क्या राम को लॉस होगा? और सुनो, हम ये मान के चलते हैं कि होल्डिंग पीरियड हमारा 3 मंथ ही है, हम 3 माह से आगे नहीं जाएंगे, हम इंतजार नहीं करेंगे कि आज नहीं तो कल बढ़ेगा, 3 महीने, और 3 महीने बाद हमको शेयर बेचना ही है मार्केट में। तो बेटे अब सोच के बताओ, क्या राम को लॉस हो सकता है? यस। और कितने का लॉस हो सकता है? 200 रुपए का लॉस हो सकता है। राम चिंतित, राम परेशान। और राम क्यों परेशान? राम दो चीजों से परेशान है। पहली चीज की परेशानी किस चीज की है? पहली चीज, हे भगवान बढ़ेगा शेयर का प्राइस तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन अगर प्राइस कम हो गया, 300 रुपए हो गया, तो मैं बर्बाद हो जाऊंगा। एक प्रॉब्लम ये है। इट मींस राम प्रॉफिट तो कमाना चाहता है, प्राइस बढ़े तो प्रॉफिट, पर अगर प्राइस गिरता है तो राम लॉस बियर करने को तैयार नहीं है। पहली प्रॉब्लम समझना, एक्चुअल में शेयर खरीदने में एक प्रॉब्लम है, प्रॉफिट भी हो सकता है पर लॉस भी हो सकता है, प्रॉफिट भी खूब हो सकता है, लॉस भी ब-, बर्बाद भी हो सकते, बुरी तरह से बर्बाद हो सकते हो। यहां तक बात समझ में? हाँ। तो राम का पहला प्रॉब्लम मैंने आपको बताया। राम का दूसरा भी प्रॉब्लम है सर। सेकंड प्रॉब्लम क्या है? आज शेयर खरीदना पड़ेगा जी, तो आज जेब से कितना निकालना पड़ेगा? 500। आज 500 रुपए लगेगा साहब अगर आपको कमाना है तो। राम बोलता पैसे मैं इन्वेस्ट नहीं करना चाहता, इतना सारा पैसा मैं ब्लॉक नहीं करना चाहता। बेटे दो समस्या है, दो समस्या है। पहली समस्या ध्यान से सुनना, प्रॉफिट हो सकता है नो डाउट, पर लॉस भी हो सकता है, बुरी तरह से आप बर्बाद, अनलिमिटेड लॉस हो सकता है, पूरा पैसा बर्बाद हो सकता है। दूसरा, दूसरी प्रॉब्लम, ये सब काम करने के लिए आपको आज पैसा लगेगा और कितना लगेगा? 500। और राम वो 500 खर्च नहीं करना चाहता, वो पैसा ब्लॉक नहीं करना चाहता। दो प्रॉब्लम, यहां तक ठीक है। अब इसका अल्टरनेटिव क्या आया?
अब मेरी बात सुनोगे। राम क्या किया, राम गया किसके पास, स्टॉक एक्सचेंज। और स्टॉक एक्सचेंज से बातचीत हो रही है, किसकी बातचीत हो रही है, राम की। और क्या कन्वर्सेशन हो रहा, क्या कन्वर्सेशन हो रहा वो मैं आपको समझाऊँगा। राम गया स्टॉक एक्सचेंज के पास और स्टॉक मसाला लगाकर बता रहा हूँ, तो प्लीज आप अपने ना एक्सपर्ट दिमाग मत चलाना, प्लीज एक्सपर्ट। तो राम गया स्टॉक एक्सचेंज के पास, स्टॉक एक्सचेंज बोलते स्टॉक एक्सचेंज सुनो, स्टॉक एक्सचेंज बोलते क्या दिक्कत है, बोले सुनो एक कंपनी है जिसका नाम है रिलायंस, और रिलायंस के शेयर की जो आज प्राइस है वो है पाँच सौ रुपए। और राम बोल रहा है कि मुझे ऐसा लग रहा है कि तीन महीने बाद शेयर की प्राइस हो सकती है पाँच सौ पचास रुपए, पर यह कब हो सकती है, After three months. After three month share की प्राइस हो सकती है पाँच सौ पचास रुपए। ठीक है जी, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो राम से स्टॉक एक्सचेंज बोल रहा ठीक है ना भाई, मैं क्या कर सकता हूँ, आप एक काम कीजिए, आज शेयर खरीद लीजिए, कितने का, 500 का, और तीन महीने बाद बेच देना कितने का, 550 का, तो आपको तो वैसे भी फायदा हो जाएगा। कितने का फायदा हो जाएगा, पचास रुपए का, फिफ्टी रुपीज का। राम बोलता नहीं नहीं स्टॉक एक्सचेंज मेरे साथ ना दो प्रॉब्लम है। पहली बात पांच सौ रुपए है ही नहीं, पांच सौ रुपए यार कहां, मैं नहीं करना चाहता पांच सौ रुपए इन्वेस्ट। अच्छा, और बोले दूसरी प्रॉब्लम, बोले दूसरी प्रॉब्लम यह है कि पांच सौ पचास हुआ तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर शेयर का प्राइस दो सौ रुपए हो गया तो मैं तो बर्बाद हो जाऊँगा। और राम कहता मैं इतना रिस्क भी नहीं लेना चाहता। बताओ, मतलब यार ना तो पैसे लगाना चाहते ना तो रिस्क लेना चाहते, तो प्लीज स्टॉक एक्सचेंज प्लीज बताइए कोई अल्टरनेटिव है क्या? अब स्टॉक एक्सचेंज बोलता हाँ, बोले ठीक है एक अल्टरनेटिव। अब सुनना, राम को समझा रहा है, बोले राम एक काम कीजिए आप मेरे साथ, बिल्कुल ध्यान से समझोगे, बोले मेरे साथ एक कॉन्ट्रैक्ट कर लीजिए। किसके साथ कॉन्ट्रैक्ट हो रहा? राम के साथ। किसका? स्टॉक एक्सचेंज के साथ। तो राम बोलता अच्छा स्टॉक एक्सचेंज इस कॉन्ट्रैक्ट में क्या है होगा आखिर? बोले इस कॉन्ट्रैक्ट में ऐसा होगा कॉन्ट्रैक्ट कि आज से तीन महीने बाद राम आप आओगे मेरे पास। बोले ठीक है मैं आऊँगा आपके पास। और बोले ये वाला शेयर रिलायंस का शेयर आज मार्केट प्राइस भले ही कितनी चल रही है पांच सौ रुपए, बोले उसको छोड़ दो, ये वाला शेयर आप मुझसे तीन महीने बाद पांच सौ दस रुपए का ले जा लीजिए। पांच सौ दस रुपए का, फिर से बोल रहा हूं, राम से बोल रहा है स्टॉक एक्सचेंज कॉन्ट्रैक्ट कीजिए, कॉन्ट्रैक्ट और कॉन्ट्रैक्ट।
कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है। और कॉन्ट्रैक्ट क्या हो रहा है? Ram you have right, Ram you have right, right है बोले राम आपके पास किस चीज का? To buy Reliance share at rupees 510 after 3 months. बोले ये होगा हमारा कॉन्ट्रैक्ट, ये कॉन्ट्रैक्ट पेपर हो गया जी और ये हो गया कॉन्ट्रैक्ट। राम कहता वाह, और बोले सुनो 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 स्टॉक एक्सचेंज, मेरे पास क्या? बोले आपके पास राइट है, और राइट किस चीज का है? बोले राइट इस बात का है, राइट इस बात का राइट है कि आप 3 महीने बाद कितने का शेयर ले जा लेना, 510 रुपए का शेयर ले जा लेना, यही रिलायंस का शेयर, और 3 महीने बाद मार्केट में कितनी कीमत हो जाएगी, 550 हो जाएगी, तो 550 रुपए में बेच दीजिएगा, आपको कितने का फायदा हो जाएगा, आपको तो 40 रुपए का फायदा हो जाएगा। कॉन्ट्रैक्ट किस किस के बीच में हो रहा है? राम और स्टॉक एक्सचेंज। कॉन्ट्रैक्ट कब हो रहा है? आज। शेयर की डिलीवरी कब मिलेगी? आज नहीं मिलेगी। कब मिलेगी? आज से 3 महीने बाद राम को। राम 3 महीने बाद शेयर खरीदेगा, फिक्स है कितने रुपए में? 510 रुपए में, और कितने में बेच देगा? 550 रुपए में। 3 महीने बाद मार्केट में बेच देगा तो कितने का फायदा हो जाएगा? 40 रुपए का। हालांकि मैं आपको आगे समझाऊंगा कि एक्चुअल में कोई शेयर बेचा नहीं जाएगा, खरीदा नहीं जाएगा, वो बात की बात है, वो डिफरेंस मिल जाएगा। पर मैंने कहा ना अभी आपको मैं जो लैंग्वेज यूज कर रहा हूं वो लैंग्वेज आपको यूज करना पड़ेगा। आगे मैं जाऊंगा सारी बातें क्लियर हो जाएगी। ठीक है सर। हालांकि मैं सीरियसली बताऊं सर, 3 महीने बाद 550 होगा तो क्या, क्या होगा? राम जाएगा स्टॉक एक्सचेंज पर शेयर खरीदने, कितने में शेयर खरीदेगा? 510 में, और कितने में मार्केट में बेच देगा? 550 में, क्योंकि 510 में तो बुकिंग हो चुकी है और स्टॉक एक्सचेंज से बुकिंग हो चुकी है कि हम 510 में शेयर खरीदेंगे और तीन महीने बाद, 3 महीने बाद 510 में खरीदेंगे और मार्केट में कितने में बेच देंगे? 550 में। हालांकि ऐसा कुछ नहीं होगा। स्टॉक एक्सचेंज कितने रुपए, कितने रुपए का फायदा है राम का? 40 रुपए का। स्टॉक एक्सचेंज 40 रुपए राम को दे देगा, बात खत्म। पर वो एक्चुअल जो है, एक्चुअल अभी रुक जाओ, रुक जाओ, एक्चुअल क्या होता है वो मैं आपको समझाऊंगा, पर पहले मेरी स्टोरी तो सुन लो ध्यान से। ठीक है सर, सुन लीजिए यहां तक। क्या बातें समझ में आई? थोड़ा सा स्लो चल रहा हूं, क्यों स्लो चल रहा हूं? बस बेसिक अच्छे से कर लीजिए सर, प्लीज रिक्वेस्ट, बेसिक कर लो, आगे तो मजा आ जाएगा, कसम से बोल रहा हूं।
फाइनल हो गया, एक कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है किसके स्टॉक एक्सचेंज और राम के बीच। राम शेयर खरीदेगा कितने में? पांच सौ दस रुपए में मार्केट में। कब? आज से तीन महीने बाद फाइनल हो गया। और राम को मालूम है पांच सौ पचास हो जाएगा तो मेरा फायदा है। लेकिन राम बोलता सुनो सुनो, स्टॉक एक्सचेंज में कॉन्ट्रैक्ट करने को तो तैयार हूं, लेकिन तीन महीने बाद मान लो शेयर का प्राइस थ्री हंड्रेड हो गया तो बताओ मैं क्या करूंगा, अगर तीन सौ रुपए हो गया तो। तो राम कहता अच्छा हाँ बोले बताओ ना, अगर तीन सौ हो गया तो मैं तो बर्बाद वैसे भी हूं, मैं आपसे शेयर खरीदूंगा क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट है और कॉन्ट्रैक्ट को तो कॉन्ट्रैक्ट को तो आप तोड़ नहीं सकते, है ना, यही तो बात होती है। तो बोले मैं तीन महीने बाद मुझे मजबूरी में कितने में खरीदना पड़ेगा, पांच सौ दस में, और फिर मुझे कितने में बेचना पड़ेगा, तीन सौ में। मैं पागल हो गया हूं कि पहले भी तो ये समस्या थी। स्टॉक एक्सचेंज कहता है राम सुनो सुनो सुनो, मैं क्या बोल रहा हूं। बोले आपके पास राइट है, राइट राइट, ऑब्लिगेशन नहीं है। मैं कब बोल रहा हूं कि आपको खरीदना ही पड़ेगा। स्टॉक एक्सचेंज क्या बोल रहा है सुनो, राम से बोल रहा है, राम से बोल रहा है स्टॉक एक्सचेंज कि राम कॉन्ट्रैक्ट एक्चुअल में कैसा, सुनो आपने ठीक से सुना नहीं। राम आपके पास राइट है, राइट ऑप्शन है, ऑप्शन, हाँ, चाहो तो आप खरीदना तीन महीने बाद, चाहो तो आप मत खरीदना, आपकी मर्जी है। पर आप अगर आए तो मैं स्टॉक एक्सचेंज हूं और मुझे ये शेयर आपको पांच सौ दस के हिसाब से ही देना पड़ेगा। और राम कहता अगर, अगर मेरे को नहीं आना है तो? बोले मत आना फिर, कोई म-, मजबूरी थोड़ी ना है आपकी, आपका ऑब्लिगेशन नहीं है, आपका राइट है। राम ने कहा वाह। राम फिर से, राम बोला मैं सुनो मैं कंफर्म कर लूं स्टॉक से, बोले कंफर्म करो, क्या बोलना चाहते बोलो। राम कहता अगर छह सौ रुपए हो गया तो मैं आऊंगा आपसे शेयर पांच सौ दस में खरीदूंगा। राम स्टॉक एक्सचेंज बोलता ठीक है। और बोले अगर मान लो शेयर का प्राइस दो सौ रुपए हुआ तो बोले फिर मैं नहीं आऊंगा, आप कुछ नहीं बोल सकते। बोले नहीं बोलूंगा भाई, आपकी मर्जी, आपको लगेगा तो आना, नहीं लगेगा तो मत आना। खुश। राम की खुशी का ठिकाना नहीं। राम मन ही मन में सोच रहा लॉस तो है ही नहीं है भाई, अगर प्राइस ज्यादा होगा तो मैं जाऊंगा, प्राइस कम होगा तो मैं जाऊंगा ही नहीं। वाओ, इस कॉन्ट्रैक्ट का नाम क्या है मालूम है? इस कॉन्ट्रैक्ट का नाम है ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट। ऑप्शन। राम की प्रॉब्लम सारी खत्म हो चुकी है। राम के साथ कितनी प्रॉब्लम्स थी? दो। पहली कौन सी प्रॉब्लम थी? पहली प्रॉब्लम ये थी कि राम को, राम को आज ही आज शेयर खरीदना पड़ रहा था। उस समय भी राम को ऐसा लग रहा था कि शेयर का प्राइस कितना हो जाएगा, पांच सौ पचास तीन महीने बाद। पर उस चीज से फायदा उठाने के लिए राम को आज शेयर खरीदना पड़ रहा था, और कितने रुपए का? पांच सौ रुपए का। टेंशन खत्म।
आज तो पैसे लगाने ही नहीं है साहब, टेंशन ही खत्म। वाह राम की। और दूसरा टेंशन और खत्म, टेंशन की कहीं रेट कम हो गया तो मैं बर्बाद हो जाऊंगा। अब काहे का बर्बाद, मैं जाऊंगा ही नहीं, मैं इसको बोलते एक्सरसाइज ही नहीं करूंगा, डिफिकल्ट हो जाएगा, मैं जाऊंगा ही नहीं स्टॉक एक्सचेंज प्राइस, अगर प्राइस कम होगा तो मेरा टेंशन खत्म, फायदा ही फायदा है। ना तो आज पैसा लग रहा है पांच सौ रुपए, और ना तो मुझे फ्यूचर में लॉस होने वाला है, बढ़ेगा प्रॉफिट होगा तो ही मैं जाऊंगा स्टॉक एक्सचेंज के पास, कॉन्ट्रैक्ट किया है, अगर लॉस हुआ तो मैं जाऊंगा ही नहीं, बात खत्म। यहां तक ठीक है। और इस कॉन्ट्रैक्ट का नाम क्या? ऑप्शन। राम के पास ऑप्शन है, बिल्कुल। अब सुनो सर, स्टॉक एक्सचेंज को क्या फायदा? स्टॉक, राम की खुशी का ठिकाना नहीं। राम ने कहा ठीक है स्टॉक कर लो कॉन्ट्रैक्ट। स्टॉक एक्सचेंज अब समझाता राम से, बोले सुनो सुनो राम सुनो, बोले अब क्या दिक्कत है भाई? बोले कुछ पैसे तो आपको देने पड़ेंगे। बोले किस बात का? बोले ये जो कॉन्ट्रैक्ट है ना, कॉन्ट्रैक्ट इसकी कीमत होती है सर, फ्री में नहीं होता। और आपको इस कॉन्ट्रैक्ट के बदले में ये जो ऑप्शन आपको मिल रहा है, इतनी ज्यादा फैसिलिटी मिल रही है, इसके लिए कुछ पैसे तो देना पड़ेगा। और मैं आपसे ज्यादा पैसे नहीं मांग रहा हूं, सिर्फ और सिर्फ मैं आपसे पांच रुपए मांग रहा हूं, पांच रुपए। हालांकि इसको बोला जाता है प्रीमियम, सिर्फ पांच रुपए मांग रहा हूं। इस कॉन्ट्रैक्ट की कीमत तो देना ही पड़ेगा किसको? स्टॉक एक्सचेंज को। और सिर्फ पांच रुपए, मन से बोल रहा हूं, पांच रुपए कोई फिक्स नहीं होता। राम ने कहा ओके। अब राम के मन में सुनो क्या बात आ रही है। राम ये कह रहा है कि ठीक है स्टॉक एक्सचेंज बनाओ कॉन्ट्रैक्ट, मसाला लगाकर बता रहा हूं यार, कॉन्ट्रैक्ट बना, कॉन्ट्रैक्ट में लिख दिया राम आपके पास राइट है कि आप तीन महीने बाद पांच सौ दस रुपए का शेयर खरीद सकते हो। कॉन्ट्रैक्ट में साइन हो गई स्टॉक एक्सचेंज की, गुड। और ये क्या हो गया? कॉन्ट्रैक्ट, और इसकी कीमत है। राम ने कहा ठीक है मैं तैयार हूं। और राम ने पैसे दिए, कितने पैसे दिए? पांच रुपए। किसको? स्टॉक एक्सचेंज को। और बदले में ये कॉन्ट्रैक्ट मिल गया, किसके पास आ चुका है? राम के पास। राम की खुशी का ठिकाना नहीं। इसका कितना रुपया दिया मैंने? पांच रुपए दिया, पांच रुपए। सर पांच रुपए बाद में एडजस्ट होगा बेटे, ये कोई डिपॉजिट नहीं है, ये कीमत है इस कॉन्ट्रैक्ट, इस पेपर की कीमत है। पांच रुपए कब गया राम के पास से? आज। बदले में ये क्या मिला? चिट्ठी, कॉन्ट्रैक्ट, गुड। इसकी कीमत कितनी है? पांच रुपए। बस बात खत्म। तो सोचो बेटे, सोचो आराम से, जो काम मुझे मेरा पांच सौ रुपए में हो रहा था, पांच सौ रुपए में शेयर खरीदा था, वही काम आज कितने रुपए में हो गया? सिर्फ पांच रुपए में हो गया, पांच रुपए में। और इसके अलावा और सोचो, इसके अलावा अगर देखा जाए, अगर मेरे पास पांच सौ रुपए, अगर मेरे पास पांच सौ रुपए तो मेरे पास दो चॉइस है। सुन, सुनना बेटे क्या अच्छा है।
पहली चॉइस है कि शेयर खरीद लूं, कितने में? 500 में गया 500 में। अगर मेरे पास 500 रुपए ही है तो पहली चॉइस है कि शेयर खरीदूं। कितना पैसा गया? 500 गया। 3 महीने बाद मान लो शेयर की प्राइस 550 हो गई, तो 550 हो गई तो कितना कमा लूंगा? 50, राइट, कोई दिक्कत की बात नहीं। लेकिन अगर 200-300 हो गई तो मैं तो लॉस हो जाएगा। तो अगर मेरे पास 500 रुपए तो पहला चॉइस शेयर खरीदो, या तो 50 रुपए कमाओ या तो बर्बाद हो जाओ। दूसरा चॉइस है कि शेयर ना खरीद कर मैं कॉन्ट्रैक्ट कर लेता हूं पूरे 500 रुपए का। तो एक कॉन्ट्रैक्ट कितने का? 5 का। तो टोटल मिलाकर मैं कितना कॉन्ट्रैक्ट कर सकता हूं? 100 कॉन्ट्रैक्ट, 100 शेयर्स पर कॉन्ट्रैक्ट कर सकता हूं। और प्राइस बढ़ा तो एक शेयर पे 50, तो 100 शेयर पे पता नहीं कितना। और प्राइस कम हो गया तो हो जाए, क्या होगा, हमारा पैसे ही तो जाएगा। 500 रुपए वैसे भी लॉस हो रहा था, ऐसे भी लॉस होगा। हालांकि इसमें थोड़ा सा ज्यादा होगा, पर 100 जब प्रॉफिट होगा तो अनलिमिटेड होगा ना बेटे, इतना जाने कितना। खैर मैं थोड़ा सा अभी उस पर चला गया था एडवांस लेवल पे, मैं सीधी सीधी बात कर रहा हूं। क्या राम जो सोच रहा था वो हो गया? यस। बस एक बात जो मैं आपको समझाने चाह रहा हूं, ये जो 5 रुपए मेरे जेब से जा रहा है, 5 रुपए, ये 5 रुपए राम के जेब से ये कब जा रहा? आज। और कितने में मुझे शेयर मिल जाएगा? मुझे मिल जाएगा 510 रुपए में। कब मिलेगा 510 रुपए में? आज की 3 महीने बाद, 3 महीने बाद। ठीक है, मैं खरीद लिया, बदले में मेरे जेब से कितना गया? 5 रुपए। इस चिट्ठी का कितना गया? 5 रुपए। आज से 3 महीने बाद। सर आज की डेट कौन सी है? मान लो आज की डेट है 1 जनवरी, 1 जनवरी, और आज शेयर की कीमत कितनी है? 500। और इस चिट्ठी के मैंने कितने दिए? 5 रुपए दे चुका हूं। इस, इस कॉन्ट्रैक्ट के मैं 5 रुपए दे सकता हूं। और मैं भगवान से क्या प्रार्थना पढ़ा, भगवान कम मत करना यार, कम करोगे तो मेरा 5 रुपए का जो कॉन्ट्रैक्ट इसकी वैल्यू खत्म हो जाएगी, प्लीज इसको बढ़ा देना, शेयर का प्राइस बढ़ा देना, ये प्रार्थना करूंगा। अगले ही दिन किस्मत बहुत अच्छी और अगले ही दिन शेयर की कीमत 550 हो गई। वाह, मेरी खुशी का ठिकाना। जैसे जैसे शेयर का प्राइस बढ़ेगा मेरी खुशी का ठिकाना नहीं, क्योंकि मैं तो 3 माह बाद 510 का ही खरीदूंगा और मार्केट में 600, 700, 1000 बेचते जाऊंगा। वाह, मेरी खुशी का ठिकाना नहीं। 500, बस भगवान अगले दिन और बढ़ा दो, और बढ़ा दीजिए। और अगले दिन शेयर का प्राइस 600 रुपए हो गए। वाह, कितना अच्छा कॉन्ट्रैक्ट है। कितने रुपए दिए थे? सिर्फ 5 रुपए दिए थे। और आज बताओ 500 से 550 हुई और उसके बाद 600 हो गई।
अब मेरी खुशी का ठिकाना नहीं, मेरे एक दोस्त आया, बोले बहुत खुश दिख रहा हूँ। मैंने कहा हाँ बहुत खुश हूँ। बोले क्या ऐसे खुशी का वजह क्या, कारण क्या? मैंने कहा, मैंने सारी कहानी सुनाया। मैंने कहा ये देखो ये चिट्ठी रखी है, तीन महीने बाद मैं जाऊंगा स्टॉक, ये चिट, ये लेटर दे दूंगा, ये कॉन्ट्रैक्ट ये दे दूंगा, ये पेपर, ये पेपर दे दूंगा और बदले में मुझे 510 का शेयर मिल जाएगा और फिर मैं मार्केट में 600 का बेच दूंगा। 600 तो अभी हुआ साहब, आने वाले तीन महीने में तो पता नहीं हजार दो हजार रुपए शेयर का प्राइस है और शेयर का प्राइस तो बढ़ रहा है। बोले ठीक है। जो राम का दोस्त है ना वो बोलता सुनो राम सुनो, ये जो कॉन्ट्रैक्ट पेपर है, बोले हाँ, बोले जिसके पास रहेगा वो जाएगा स्टॉक, बोले हाँ वो जाएगा, वो स्टॉक एक्सचेंज को दिया जाएगा कॉन्ट्रैक्ट पेपर और बदले में स्टॉक एक्सचेंज 510 में शेयर दे देगा, ठीक है। हमने कहा ठीक। तो राम का दोस्त बोलता है सुनो दोस्त, ये जो पेपर है, ये पेपर, ये पेपर, ये प्लीज मुझे बेच दीजिए। बोले कितने में? बोले पांच रुपए में आपने खरीदा है स्टॉक एक्सचेंज से, आप मुझे दस रुपए में बेच दीजिए। बताओ बेटे अब ये पेपर बिकना लगा, पेपर सामने वाला पर्सन कितने में मांग रहा है? दस रुपए में। मैंने कहा नहीं यार मैं पागल हूं कि दस रुपए मतलब ही नहीं मतलब। फिर भी सुनो आपने तो पांच ही दिया है ना, राम से बोला जा रहा है, राम आपने तो पांच ही दिया है। दोस्त श्याम बोल रहा हूं, श्याम मुझसे बोल रहा है कि आप पांच का नहीं, आप मुझसे दस रुपए ले लो। तो मैं राम हूं, मैं कह रहा हूं नहीं नहीं दस में बात नहीं बनी। बोले फिर भी मेरा दोस्त मुझसे पूछ रहा है, बोले कितना, कितने रुपए में दोगे? मैंने कहा पच्चीस रुपए। बात हो गई। जो पेपर पांच का था मैं सामने वाले पर्सन से पच्चीस रुपए मांग रहा हूं, पच्चीस रुपए दो, ये पेपर ले जाओ, तीन महीने बाद आप ही चले जाना स्टॉक एक्सचेंज, बात खत्म। अब ये पेपर में बेचने को तैयार हो गए। बताओ अब शेयर की तो बात ही खत्म हो गई, अब ये कॉन्ट्रैक्ट पेपर बिक रहा है। जो मेरा दोस्त है वो तैयार नहीं हुआ, बोले पच्चीस रुपए तो बहुत ज्यादा हो गया सर। मैं कहा, ठीक है मत आओ, जाओ, देखना शेयर का प्राइस बढ़ेगा। अगले दिन शेयर का प्राइस सात सौ रुपए हो गया। अब फिर अगले दिन दोस्त आया, दोस्त बोलता सुनो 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 सुनो। मैंने कहा क्या दिक्कत है? बोला ठीक है यार पच्चीस रुपए ले लो। मैंने कहा नहीं अब पच्चीस नहीं, अब कितना देना पड़ेगा? अब आपको तीस रुपए देना पड़ेगा, तीस रुपए। सर इसका मतलब ये हुआ कि सर इसका मतलब ये हुआ कि जैसे जैसे शेयर का प्राइस बढ़ रहा है, शेयर एक्चुअल तो शेयर का प्राइस है, जैसे जैसे शेयर का प्राइस बढ़ रहा है इस कॉन्ट्रैक्ट पेपर की भी वैल्यू बढ़ रही है। हाँ तो सर इसकी वैल्यू जो डिराइव हो रही है, फिर से इसकी जो वैल्यू डिराइव हो रही है वो शेयर के प्राइस से डिराइव हो रही है। एग्जैक्टली यही मैं कहना चाहता हूं, इसी के लिए मैंने आधा घंटा बर्बाद कर दिया।
डेरिवेटिव क्या है, ये क्या है? ये एक फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट जो डिराइव होती है, इसकी वैल्यू कहां से होती है? शेयर के प्राइस से। शेयर का प्राइस बढ़ेगा, शेयर का प्राइस बढ़ेगा तो ये कॉन्ट्रैक्ट के पेपर की वैल्यू भी तो बढ़ेगी, ऑटोमेटिक महंगा बिकना स्टार्ट होगा। ये जो शेयर है, शेयर की प्राइस पर इसकी प्राइस डिपेंड करती है। शेयर की प्राइस को हम बोलते हैं अंडरलाइंग एसेट। इट मींस इसकी वैल्यू किस पर डिपेंड करती है? अंडरलाइंग एसेट, शेयर पे। अगर शेयर का प्राइस बढ़ेगा तो इसका वैल्यू भी ऑटोमेटिक क्या होगा? बढ़ेगा। इसका नाम क्या है? डेरिवेटिव। सर कभी तो आप ऑप्शन बोल रहे हो, कभी डेरिवेटिव, कभी कॉन्ट्रैक्ट पेपर। बेटे इसी को मैं बोल रहा हूं कॉन्ट्रैक्ट पेपर। हालांकि ये जो इस टाइप का कॉन्ट्रैक्ट इसको बोला जाता है ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट, और ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट एक पार्ट है किसका? डेरिवेटिव का। ओके सर, तो सर इसका मतलब है कि डेरिवेटिव में ही एक कौन सा है ऑप्शन, डेरिवेटिव में भी होगा एक कुछ और। हाँ जी हाँ, बस मैं ये समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि डेरिवेटिव क्या, पहले वो समझ लीजिए। डेरिवेटिव एक फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है, नेगोशिएबल है, हंड्रेड परसेंट नेगोशिएबल, फाइनेंशियल बोल रहा हूं, financial instrument which derive, which derive its value, its value from, किससे डिराइव होती है? अंडरलाइंग एसेट। और अंडरलाइंग एसेट क्या हो सकता है? शेयर्स हो सकता है, बॉन्ड्स हो सकता है, बॉन्ड्स खरीदने का, करेंसी हो सकता है, करेंसी का मतलब डॉलर, ऐसा भी तो लग रहा है आज डॉलर की कीमत है सत्तर रुपए, मुझे ऐसा लग रहा है तीन महीना बाद मान लो हो जाएगी अस्सी रुपए, तो चलो हो जाए एक कॉन्ट्रैक्ट। करेंसी हो सकता है। ओके सर, ये बात हुई। कमोडिटी हो सकता है, गोल्ड, आज गोल्ड का रेट क्या चल रहा है? पचास हजार रुपया तोला, ऐसा भी हो सकता है तीन महीने बाद साठ हजार रुपया तोला हो जाए, तो चलो एक कॉन्ट्रैक्ट करती। गोल्ड भी हो सकता है, कमोडिटी। This is derivative. तो डेरिवेटिव क्या होता है? डेरिवेटिव बुक की लैंग्वेज, बुक की लैंग्वेज है derivative is a financial instrument which derive its value from an underlying asset. Underlying asset में क्या क्या आ सकता? अंडरलाइंग एसेट्स में शेयर्स आ सकता, स्टॉक आ सकता है, सेंसेक्स आ सकता है, निफ्टी होता क्या सर? सेंसेक्स निफ्टी सारी चीजें समझाऊंगा। सेंसेक्स हो सकता है, निफ्टी हो सकता है, बहुत कुछ हो सकता है, ठीक, करेंसी हो सकता है। ठीक है सर, बात समझ में आ गई। This is derivative. हालांकि डेरिवेटिव एक तरह से शर्त लगाने का तरीका है। सर शर्त, बेटे शर्त ऐसा है, सुनो, आपने अगर मैं कहूं स्टॉक एक्सचेंज को क्या ये पेपर मिला? यस। कितना रुपए दिया इस पेपर का? सर पांच रुपए दिया, पांच रुपए मैं दे चुका हूं, मैं हूं राम, मैंने पांच रुपए दे चुका हूं। मैं भगवान से क्या प्रार्थना करूंगा? मैं भगवान से प्रार्थना करूंगा शेयर का प्राइस बढ़े, किससे? पांच सौ दस से। अगर पांच सौ दस से बढ़ा तो फायदा, और पांच सौ लॉटरी समझते हो? लॉटरी, हाँ सर, क्या होता है लॉटरी में? सर हम लॉटरी की टिकट खरीद लेते हैं, यस, लग गई तो बहुत सारा मिलता है, और नहीं लगी तो सर वो जो लॉटरी की टिकट खरीदे, जो पैसा दिया बस वही तो जाएगा। बस यहाँ भी मैंने लॉटरी की टिकट ही खरीदा है, बोलो कितना रुपए दिया? पांच रुपए। लग गई तो खूब कमाओगे, नहीं लगी तो लॉस। इट मीन्स लग गई और शेयर का प्राइस मान लो छह सौ दस हो गया तो सर मुझको तो सौ रुपया मिल जाएगा। एक्चुअल में ना तो मैं शेयर खरीदूंगा पांच सौ दस का, ना तो मैं बेचूंगा छह सौ दस में। जो भी डिफरेंस है वो स्टॉक एक्सचेंज मुझे दे देगा। कितना रुपया दे देगा? सौ रुपए। और नहीं लगी और शेयर का प्राइस कितना हो गया? दो सौ हुआ, तो दैट्स इट, खत्म, डूब जाने तो पांच रुपए। तो अल्टीमेटली ये क्या है? ये सट्टा खेलने का एक तरीका है और कुछ नहीं। बाप रे बाप, है तो मुश्किल सर, मुश्किल नहीं है, धीरे धीरे करोगे ना बात समझ में आएगी, और मैं धीरे धीरे ही करवाऊंगा। अभी मैंने एक किसका एग्जांपल लिया था? ऑप्शन, इसको बोलता है ऑप्शन। सर डिटेल में समझाओगे? डिटेल में मैं समझाऊंगा ना, मेरी बात समझो, मुझे डिटेल में अभी पहुंचना है, ठीक है। इसको रफ करूं? यस। अभी मुझे और बात करनी है। अब सुनना, ये तो था ऑप्शन जिसमें हमको कुछ पैसे देना होता था, प्राइस बढ़ा, लॉटरी लगी तो हमको मिलेगा, नहीं लगी तो हमारा जो पैसा हम शुरू में दे रहे हैं ना वही जाएगा। इसके अलावा और एक चीज होती थी, और ये होता था, मान लो शेयर्स ले लो या गोल्ड ले लो, चलो गोल्ड, गोल्ड क्या चल रहा है अभी रेट सोने का? सर पचास हजार रुपए तोला, दस ग्राम का पचास हजार रुपए। दो पर्सन है, एक का नाम है राम और एक का नाम है श्याम। राम को ऐसा लग रहा है कि गोल्ड का प्राइस आज से तीन महीने बाद पचास हजार से ऊपर जाएगा, और श्याम को ऐसा लग रहा है गोल्ड का प्राइस आज से तीन महीने बाद पचास हजार से नीचे जाएगा। इसको क्या लग रहा है पचास हजार से नीचे जाएगा, इसको क्या लग रहा है पचास हजार से ऊपर जाएगा।
तो इन दोनों को ऐसा लग रहा है, तो क्यों ना ये दोनों कॉन्ट्रैक्ट कर लें। क्या किसी को गोल्ड की जरूरत है? नहीं। क्या किसी के पास गोल्ड पड़ा हुआ है? किसी के पास पड़ा हुआ नहीं है। बस इसको एक्सपेक्टेशन है कि प्राइस बढ़ेगा, इसको एक्सपेक्टेशन है कि प्राइस गिरेगा। तो ये दोनों कहते हैं कि चलो कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं, एक दूसरे के साथ कॉन्ट्रैक्ट। ये कह रहा था कि मैं गोल्ड खरीदूंगा, मैं गोल्ड खरीदूंगा बाय, और ये कहता कि ठीक है जी मैं तीन महीने बाद आपको गोल्ड बेच दूंगा। ये कहता मैं गोल्ड खरीदूंगा तीन महीने बाद पचास हजार के हिसाब से, और ये कहता ठीक है जी मैं बेच दूंगा साठ हजार के हिसाब से। क्योंकि बेटे इसको मालूम है, इसको लग रहा है कि गोल्ड का रेट कितना हो जाएगा साठ हजार तीन महीने बाद। तो ये क्या सोच रहा है मैं आपको बता रहा हूं, ये सोच रहा अच्छा तीन महीने बाद जब साठ हजार रुपए हो जाएगा मैं श्याम के पास जाऊंगा तीन महीने बाद और गोल्ड खरीदूंगा, कितने के हिसाब से, पचास हजार के हिसाब से खरीद लूंगा, और मार्केट में कितना हो गया साठ हजार, तो मैं साठ हजार रुपए में बेच दूंगा, मेरा कितने का फायदा दस हजार का। ये सोच किसकी है? राम की। श्याम सोच रहा यार गोल्ड का रेट तो कम होने वाला है, तीस हजार होने वाला है। तो श्याम क्या सोच रहा सुनो, श्याम ये सोच रहा है ठीक है जी तीन महीने बाद क्योंकि मैंने बेचने का कॉन्ट्रैक्ट किया तो सुनो राम आपको खरीदना ही पड़ेगा, तो टेंशन खत्म। बोले मैं आपको ये ऑप्शन नहीं है, ये कोई और कॉन्ट्रैक्ट है। तो श्याम सोच रहा ठीक है तीन महीने बाद मैं मार्केट से तीस हजार रुपए में खरीदूंगा और इसी गोल्ड को कितने में बेच दूंगा, रेट कितना हो जाएगा पचास हजार में, बात हो चुकी पचास हजार में मैं बेच दूंगा, मेरा फायदा हो जाएगा। अल्टीमेटली देखो ना बैटिंग हो रही, बैटिंग ऐसे हो रही है। शर्त क्या हो रहा है, शर्त क्या लग रही सुनना ध्यान से। इसको क्या लग रहा गोल्ड का प्राइस बढ़ेगा, इसको क्या लग रहा गोल्ड का प्राइस गिरेगा। चलो लगा लो शर्त। राम किस चीज की शर्त लगा रहा, गोल्ड के प्राइस के बढ़ने की, और श्याम गोल्ड के प्राइस के कम होने की। तीन महीने बाद किससे ज्यादा होगा, पचास हजार से ज्यादा होगा तो राम जीत जाएगा, साठ पचास हजार से कम होगा तो श्याम जीत जाएगा। लग गई शर्त, लग गई शर्त। मान लो गोल्ड का प्राइस सत्तर रुपए हो गया तो वाओ कौन जीता, राम जीत गया। कितने रुपए से, बीस हजार से, और ये हार गया कितने रुपए से, बीस हजार से। That's it. अगर सर गोल्ड का प्राइस मान लो चालीस हजार हो गया तो अब की बार ये क्या बोल रहा था पचास हजार से ऊपर होगा, जबकि हो कितना गया चालीस, तो ये क्या हो गया दस हजार से हार गया, और ये क्या हो गया दस हजार से जीत गया। सर ये भी होता है क्या? हाँ ये भी होता है। हालांकि जब बीच में कोई नहीं है, आमने सामने बात होती है, इसको बोलते हैं ओवर the counter. ऐसे कॉन्ट्रैक्ट को क्या बोलते हैं, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। पर यही शर्त अगर बीच में कोई रहकर खिलवा रहा है, स्टॉक एक्सचेंज बीच में है, तो और वो राम और श्याम को खिलवाता है, तो ऐसे कॉन्ट्रैक्ट को बोलते हैं फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट। फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट। हम लोगों को डेरिवेटिव में दो टाइप के कॉन्ट्रैक्ट पढ़ना है, ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट तीन टाइप के मैं बोलता हूँ, फिर फॉरवर्ड तो है नहीं है पर फिर भी वो मैं पढ़ा दूंगा। Option contract, forward contract, future, क्योंकि फ्यूचर पढ़ने से पहले फॉरवर्ड आपको पढ़ना ही पड़ेगा। तीन टाइप के कॉन्ट्रैक्ट हमें डेरिवेटिव में डिस्कस करना है। सर इसका मतलब हम शर्त ही लगाना सीखेंगे? यस। ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट में बहुत सारी Classes लगेगी, 10 12 15 घंटे की Classes. Forward and future contract में 15 घंटे की Classes लगेगी, तो टोटल मिलाकर 30 घंटे की। अभी आपको ऐसा लग रहा होगा कि यार बड़ी स्पीड से क्लास चल रही है, स्पीड से नहीं चल रही है। अभी तो मैं ओवरव्यू दे रहा हूं। अभी आपको ऐसा लग रहा समझ में आ गया, हो गया फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, सर हो तो गया, और क्या पढ़ाओगे बेटे? 15 क्लास लगनी है, 15 Classes, तो सोचो टाइम तो लगेगा। अब थोड़ा बहुत लिख ले, यस, जितना भी पढ़ा था। नोट्स मेरे साथ साथ बनाओगे, मेरी रिक्वेस्ट है, मेरे साथ साथ लिखोगे। डेरिवेटिव क्या होता है पहले वो लिख लेते हैं। Point number 1, derivative is a financial instrument. Derivative is a financial instrument which derive its value from an underlying asset. बात समझ में आ रही थी ना? रिलायंस का शेयर का प्राइस बढ़ेगा तो मेरे जो कॉन्ट्रैक्ट है उसकी वैल्यू बढ़ेगी। तो अंडरलाइंग एसेट क्या हो गया? रिलायंस का शेयर, और वो जो कॉन्ट्रैक्ट हो गया उसका नाम क्या है? डेरिवेटिव। तो डेरिवेटिव क्या एक फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है which derive is its value, which derives its value from an underlying asset. ये बुक की लैंग्वेज है, बुक की लैंग्वेज है। अगर मैं कहूं डेरिवेटिव क्या, सट्टा खेलने का एक इंस्ट्रूमेंट है बस, और कुछ नहीं। Underlying asset means क्या क्या हो सकता है? शेयर, स्टॉक सा शेयर, स्टॉक तो एक ही होता है, हाँ लिख लो भाई। बॉन्ड्स, बॉन्ड्स में डेरिवेटिव हो सकता है। और क्या हो सकता है? करेंसी। और क्या हो सकता है? कमोडिटी। और क्या? Stock index, that is Sensex, Nifty वगैरह एक्सेट्रा। सिंपल लैंग्वेज में लिखूं तो derivative is an instrument for betting. We will discuss this chapter in two parts. दो पार्ट में हमको डिस्कशन करना है इस चैप्टर को। Part number 1, this option contract, और पार्ट नंबर 2 फॉरवर्ड एंड फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट। ठीक है जी। तो साहब ऐसा है कि दो पार्ट में डिस्कशन करना है। सर बहुत सारी चीज़ें वैसे अभी हम लोगों को समझ में आई नहीं है बेटे, मैंने कहा ना अभी नहीं आएगी, थोड़ा सा मुझे टाइम दीजिए, धीरे धीरे आएगी चीजें। जैसे मैं अब ऑप्शन समझाऊंगा तो मैं वो पाँच सौ दस रुपए लिखा था, पाँच सौ रुपए लिखा था, पाँच रुपए लिखा था और बहुत कुछ बोला था, वो सारी बातें ऑप्शन तो अभी लंबा जाना है। तो अगर सोच रहे हो कि ये जो पिछली क्लास हुआ है अभी तक, अभी तक जो क्लास चल रही है इसमें हमको ऑप्शन समझ में आ जाएगा, नहीं बेटे, अब हमको डिटेल में समझना है। तो बस हमें दो पार्ट में इस चैप्टर को खत्म करना। पार्ट नंबर वन में क्या करेंगे हम, ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट, और पार्ट नंबर टू में बात किसकी करेंगे हम, फॉरवर्ड एंड फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट। तो सर स्टार्ट करें क्या? यस, भगवान का नाम लेते हैं और हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। देखोगे part number one, option contract. We will discuss option contract in three parts. Sir इसमें भी पार्ट्स हैं? हाँ बेटे, ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट को हम तीन पार्ट में डिस्कशन करेंगे। पार्ट नंबर वन, तीन टॉपिक जिसमें हम पढ़ेंगे बेसिक्स, ऑप्शन का basics. Part number two, valuation of option. और पार्ट नंबर थ्री, ऑप्शन स्ट्रैटेजी बेसिक्स में सिर्फ और सिर्फ आपको बहुत सारी जानकारी मिलेगी कि शेयर मार्केट में जो शब्द यूज किए जाते हैं, बहुत सारी चीजें। एक्चुअल में आपको ऑप्शन क्या होता है ये सीखना है पार्ट नंबर वन में, जिसमें शायद दो तीन Classes लग जाएगी। पार्ट नंबर वन में बेसिक्स। मैं ये नहीं कह रहा कि इससे क्वेश्चन नहीं आते, इससे क्वेश्चंस आते हैं, पर ये बेसिक्स क्वेश्चन होते हैं, बिल्कुल सिंपल। ऑप्शन क्या है, call option, put option, American, European, knowledge, knowledge मिलेगा, नॉलेज, ठीक है। वैल्यूएशन ऑफ ऑप्शन में हमको ऑप्शन की वैल्यू निकालना सीखना, ये क्या होता है सर, ये भी आपको जब यहां आओगे तो बात समझ में आ जाएगी। लेकिन आईसीएआई के हिसाब से this is most most important topic है वैल्यूएशन ऑफ ऑप्शन, ठीक है। तीसरा ऑप्शन स्ट्रेटजी। ऑप्शन स्ट्रेटजी से जनरली क्वेश्चंस नहीं आते हैं एग्जाम में, पर ऐसा नहीं है कि ऑप्शन स्ट्रेटजी हमारे सिलेबस में नहीं है, हमारे सिलेबस में है, हमको करना तो पड़ेगा। काफी कुछ बच्चे ऑप्शन स्ट्रेटजी छोड़ देते हैं, पर ये गलती मत करना, आप लोग बिल्कुल शुरू से सारी चीजें समझें। तीन टॉपिक में हम काम करेंगे। बेसिक्स, जिसमें हम ऑप्शन में घुसकर पढ़ेंगे कि आखिर एक्चुअल में ऑप्शन क्या है। तो स्टार्ट कहां से करेंगे बेटे, स्टार्ट करेंगे हम बेसिक्स से, और बेसिक्स में धीरे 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 शब्दों का मतलब समझ, समझते जाएंगे, समझते जाएंगे, समझते जाएंगे, और एक दिन हम एक्सपर्ट हो गए। जब एक्सपर्ट हो गए तब भी वैल्यूएशन समझ में आना, नहीं तो वैल्यूएशन समझ में नहीं आना, ठीक है जी। तो चलो जी, ऑप्शन स्टार्ट करने जा रहे हैं आज हम लोग, और स्टार्ट करेंगे हम बेसिक्स से कि आखिर ऑप्शन क्या होता है। चलो लिखिए बेसिक्स। हाँ, तो अब स्टार्ट कहां से करेंगे, बेसिक्स से। तो लिखोगे आगे, आगे चल रहे हैं हम लोग। हम्म, तो लिखोगे साहब बेसिक्स। हाँ, अब सुनोगे मेरी बात को ठीक से कि मैं क्या कहना चाहता हूं, बिल्कुल इत्मीनान से, क्योंकि यहाँ ऑप्शन का विषय में मैं पहले आधा अधूरा बताया था, पूरी बात समझाने वाला हूं, पूरी बात ऑप्शन के विषय में एक एग्जांपल के धीरे धीरे चलेगा। यहां कुछ लिखना नहीं, सिर्फ समझना है, क्योंकि एक बार समझ लिया ना तो आने वाली जितनी भी Classes है उसमें आपको बिल्कुल टेंशन नहीं होगी, ये मेरी गारंटी है। प्लीज बिल्कुल ध्यान से सुनना बेटे, बिल्कुल ध्यान से। वैसे भी शेयर मार्केट में काम आने वाला है तो ये तो आपको समझना ही पड़ेगा।
तो सवाल ये है, इसे मैं बाद में रफ कर दूंगा। एक पर्सन जिसका हमने क्या नाम लिखा था, राम, ठीक है सर। और शेयर कौन सी कंपनी का था, रिलायंस, जिसका प्राइस आज कितना था, 500, ठीक है। राम को क्या लग रहा था, शेयर का प्राइस क्या होने वाला है, शेयर का प्राइस बढ़ने वाला है, शेयर का प्राइस बढ़ने वाला है। तो राम भाई साहब किसके पास पहुंचा, राम पहुंचा किसके पास, स्टॉक एक्सचेंज। राम पहुंचा स्टॉक एक्सचेंज के पास और स्टॉक एक्सचेंज से क्या बोल रहा है, स्टॉक एक्सचेंज से राम ये बोल रहा था कि देखो स्टॉक एक्सचेंज, शेयर का प्राइस आज से 3 महीने बाद प्राइस बढ़ने वाला है और 500 रुपए से ऊपर होने वाला है। यहां तक बात हो गई, ओके। तो स्टॉक एक्सचेंज ने ये कहा था कि ठीक है जी, अगर प्राइस बढ़ने वाला तो आप शेयर खरीद लीजिए। बात बोले मैं शेयर नहीं खरीदना चाहता। एक्चुअल में दो प्रॉब्लम थी, प्रॉब्लम मैंने आपको गिना है। एक तो पैसा आज ही बड़ा सारा लगने वाला था 500, बोले पैसों का प्रॉब्लम तो है ही है। दूसरी प्रॉब्लम मतलब मैं इतना सारा पैसा ब्लॉक नहीं करना चाहता। और दूसरा जो प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम ये है कि प्राइस बढ़ता तो बहुत अच्छी बात है, अगर प्राइस कम होता तो मुझे लॉस हो जाएगा। तो स्टॉक एक्सचेंज एक कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं। कॉन्ट्रैक्ट में क्या लिखा रहेगा, सुनना ध्यान से। कॉन्ट्रैक्ट, एक कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्ट में लिखा है Ram you have right, Ram you have right, you have option. Right की जगह मैं क्या लिख दूं, ऑप्शन लिख दूं तो मजा आ जाएगा। To buy share after 3 month.
at rupees five one zero. ठीक, ये कॉन्ट्रैक्ट हो गया, ये लो। ये कॉन्ट्रैक्ट जो हुआ ये किस किस के बीच में हुआ? ये स्टॉक एक्सचेंज और राम के बीच में होगा कॉन्ट्रैक्ट। कौन बोल रहा है ये मत, राम। राम ये कह रहा है कि प्लीज स्टॉक एक्सचेंज एक कॉन्ट्रैक्ट हो जाए तो ज्यादा अच्छा है। कॉन्ट्रैक्ट में ये बातें लिखी रहेगी कि स्टॉक एक्सचेंज मैं आपसे, स्टॉक एक्सचेंज मैं आपसे पाँच सौ दस रुपए का शेयर खरीद लूंगा आज से तीन महीने बाद। स्टॉक एक्सचेंज कहेगा यार कुछ भी आप बेटा पूरी पिक्चर समझना, सारी पिक्चर अब स्टार्ट हो रहे हैं। बोले आप कुछ भी बात कर रहे हो, कुछ भी बात का मतलब, मतलब यार कि स्टॉक एक्सचेंज मेरा काम शेयर बेचना नहीं है कभी भी। आपको ऐसा क्या लग रहा है? स्टॉक एक्सचेंज का मतलब क्या होता है कि उसकी शेयर की दुकान है, जो चाहे वो शेयर ले जाए, ऐसा नहीं होता। स्टॉक एक्सचेंज कहता है कि मैं दो पार्टी के बीच में डील करा देता हूं, ये मेरा काम है, मैं आपको क्यों बेचूंगा आज से तीन माह बाद पांच सौ दस रुपए में शेयर, सवाल ही पैदा नहीं होता। अब स्टॉक एक्सचेंज ने साफ साफ राम से कहा कि सर जी ऐसा कॉन्ट्रैक्ट मैं करूं ही क्यों, मैं क्यों बेचूं, मेरे पास कोई शेयर थोड़ी ना है। तो बोले मेरी बात नहीं है। अब बेटे एक पर्सन और है, अब ध्यान से समझना, अब पिक्चर आ रही है सारे। सर उस पर्सन का नाम क्या है, यहां ले आओ पिक्चर। इस पर्सन का नाम है श्याम। एक और पर्सन आ गया, वो सुन रहा था, किस किस की बात सुन रहा था, वो राम और स्टॉक एक्सचेंज के बीच की बात सुन रहा था। और राम कह रहा था कि जी मुझे पाँच सौ दस रुपए में शेयर दे देना, प्लीज पाँच सौ दस रुपए में शेयर दे देना, बदले में मुझसे प्रीमियम एक्स्ट्रा आज एडवांस में इस कॉन्ट्रैक्ट की वैल्यू ले लो। और सर कॉन्ट्रैक्ट की वैल्यू कितनी रुपए देने को तैयार था, कॉन्ट्रैक्ट की वैल्यू मन से बोल रहा हूं, राम बीस रुपए देने को तैयार था। इस कॉन्ट्रैक्ट की वैल्यू राम बीस रुपए किसको देने को तैयार था, स्टॉक एक्सचेंज। पर स्टॉक एक्सचेंज ने साफ मना कर दिया, बोले मुझे ये कॉन्ट्रैक्ट की कोई वैल्यू वैल्यू नहीं चाहिए, कुछ भी बात कर रहा हूं, मेरा काम शेयर बेचना नहीं है। अब श्याम ये बातें सुन रहा था, श्याम स्टॉक एक्सचेंज से पूछता क्या चल क्या रहा, बोले पता नहीं एक पर्सन आया राम जो कह रहा कि ये शेयर मुझे एक रिलायंस कंपनी का शेयर प्लीज मुझे पांच सौ दस रुपए में बेच दीजिएगा, कब, आज से तीन महीने बाद, ठीक है। और बदले में ये कुछ मुझे पैसे भी देने को तैयार हो गया, कितना रुपए, बीस रुपए। इसको और सिंप्लिसिटी के लिए मैं इसको पांच सौ रुपए ही कर देता हूं, ठीक है, पांच सौ दस को मैं पांच ये लो, अब टेंशन खत्म, पांच सौ रुपए। हाँ, श्याम कहता है यार सुनो, अब श्याम के मन में क्या है, श्याम, श्याम के मन में है कि यार रिलायंस कंपनी का शेयर जिसकी कीमत आज पांच सौ रुपए है, सामने वाला पर्सन कहता कि तीन महीने बाद मुझे पांच सौ रुपए में दे देना। अब श्याम को लग रहा है यार ये राम पागल है, क्योंकि रिलायंस कंपनी को जितना मैं जानता हूं, कौन, श्याम, जितना मैं जानता हूं, आज से तीन महीने बाद तो इस कंपनी के शेयर की प्राइस कम हो जाएगी, चार सौ रुपए हो जाएगी। रा-, किसको ऐसा लग रहा है? श्याम को। राम को क्या लग रहा था? प्राइस बढ़ने वाला है। श्याम को क्या लग रहा? कम हो जाने वाला है, चार सौ रुपए हो जाने वाला, फोर हंड्रेड। तो अब श्याम इस चीज का फायदा उठाना चाहता है। फायदा कैसे उठाएगा? अब स्टॉक एक्सचेंज बोले, स्टॉक एक्सचेंज सुनो, राम को हाँ बोल दो। बोले पक्का? बोले पक्का हाँ बोल दीजिए, राम को हाँ बोल दीजिए। बोले अगर तीन महीने बाद राम, राम आएगा, अगर शेयर की कीमत छह सौ रुपए हो गई, सुना बेटे अब समझना अब प्रॉब्लम क्या है। बोले अगर शेयर की कीमत छह सौ रुपए हो गई तो राम आएगा और स्टॉक एक्सचेंज राम मुझसे शेयर मांगेगा, कितने में मांगेगा? फाइव हंड्रेड में। और मैं कहां से शेयर ला के दूंगा? बेटे कौन फंसा हुआ है? राम। बोले मैं कहां से शेयर ले ला कर दूंगा? बिल्कुल अजीब से, राम नहीं, कौन? स्टॉक एक्सचेंज। बोले कहां से शेयर ला के दूंगा? तो अब सुनो श्याम क्या समझा, तो बोले मैं ला कर दूंगा, कहीं से भी ला कर दूंगा, मैं ला कर दूंगा, मेरी जिम्मेदारी है। किसकी जिम्मेदारी है? श्याम की जिम्मेदारी है। स्टॉक एक्सचेंज बोलते पक्का? बोले पक्का मैं ला कर दूंगा, टेंशन खत्म। ओहो तो ये बात है, हाँ, और प्लीज कॉन्ट्रैक्ट कर लीजिए। और कॉन्ट्रैक्ट हो गया। किस किस के बीच में कॉन्ट्रैक्ट हुआ? राम और स्टॉक एक्सचेंज। कॉन्ट्रैक्ट क्या हुआ कि राम आपके पास ऑप्शन है, आप तीन महीने बाद आ सकते हो और स्टॉक एक्सचेंज से शेयर ले जा सकते हो। कितने में ले जा सकते हो? फाइव हंड्रेड रुपीज में ले जा सकते हो। ओके सर। और राम आएगा शेयर मांगने तो स्टॉक एक्सचेंज किसको फोन लगाएगा? श्याम को, और श्याम कहीं से भी शेयर का अरेंजमेंट करके दे देगा। सर एक बात बताओ, एक बात, इससे श्याम को क्या फायदा? श्याम को क्या फायदा बेटे? श्याम को ये जो बीस रुपए है ना, बीस रुपए ये किसको ट्रांसफर हो जाता है? ये श्याम को ट्रांसफर हो जाता है, ये बीस रुपए श्याम को मिल जाता है। सर कुछ नामकरण कर दे क्या इसका? यस, कुछ नामकरण तो करना ही पड़ेगा, नाम देना पड़ेगा। मैं नाम देने जा रहा हूं, धीरे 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 बात लिखता हूं। इस पर्सन का, राम का नाम क्या है सर? राम का नाम है ऑप्शन बायर, या इसी को क्या बोला जाता है, ऑप्शन होल्डर। और सर श्याम का नाम क्या है? ऑप्शन सेलर, ऑप्शन राइट। ठीक है, तो अगर मैं कहूं एक दो पार्टी होती, एक होता है ऑप्शन बायर और एक होता है ऑप्शन राइटर या ऑप्शन सेलर। ठीक, इसके पास कॉन्ट्रैक्ट है कि ये, इसके पास ऑप्शन है कि ये खरीद सकता है कितने रुपए में, पाँच सौ रुपए में। हालांकि ये प्राइस करंट मार्केट प्राइस है अभी, पर ये प्राइस अलग हो सकती है। जिस प्राइस पे खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट किया जाता है, ये वाली प्राइस, सर इसका क्या नाम है? इसको बोला जाता है एक्सरसाइज प्राइस या स्ट्राइक प्राइस। जिससे 510 भी हो सकता है, 490 भी हो सकता है, और जिस रेट पे पहले ही तय, पहले से डिटरमाइन की जाती है आज के दिन प्राइस, उसको बोलते हैं एक्सरसाइज प्राइस। और इस प्राइस पे शेयर की डिलीवरी होगी, कब होगी? आज से तीन महीने बाद। सर बदले में जो दिया जाता है ये बीस रुपए, इसको क्या बोला जाता है? हाँ, इसका भी तो नाम देना पड़ेगा, इसको बोला जाता है प्रीमियम अमाउंट। और प्रीमियम का जो पैसा है वो कौन देता है? ऑप्शन बायर। और किसको ट्रांसफर हो जाता है? ऑप्शन सेलर। ठीक है सर, ऐसे कॉन्ट्रैक्ट का नाम क्या है? ऐसे कॉन्ट्रैक्ट का नाम होता है ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट। यहां तक कोई समस्या है नहीं सर, बिल्कुल अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा। ठीक, अब पिक्चर ध्यान से समझना, ध्यान से, धीरे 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 बात होगी। कॉन्ट्रैक्ट हो चुका है, ये सब लोग पिक्चर में आ चुके हैं, इसके, इसके बीच में कॉन्ट्रैक्ट हो चुका है। श्याम ने भी प्रॉमिस किया है, श्याम ने प्रॉमिस किया है कि अगर राम आता है शेयर मांगने तो श्याम ने कहा मैं डिलीवरी दूंगा। बात खत्म, यहां तक बात हो चुकी है। और कितने में बात हो चुकी? पांच सौ रुपए। कब? तीन महीने बाद।
इंतजार, अब काम स्टार्ट हुआ, टाइम स्टार्ट, टक टक टक, और कब का इंतजार है? तीन महीने बाद का। ठीक तीन महीने हुए और तीन महीने बाद राम बड़ी आशा लगाए बैठे था कि शेयर का प्राइस बढ़ना चाहिए। किस्मत से बेटे शेयर का प्राइस कितना हो गया सर? अब, अब आपको प्रॉफिट लॉस निकालना बेटे ध्यान से। किस्मत से शेयर का प्राइस छह सौ रुपये हो गया। This is market price, market price छह सौ रुपये हो गया। मार्केट एमपी का मतलब मार्केट प्राइस। कब के का मार्केट प्राइस? तीन महीने बाद का छह सौ रुपए मार्केट में प्राइस हो गया। राम की खुशी का ठिकाना नहीं। मैं पिक्चर दिखा रहा हूं कि किस तरह से काम होगा, इस तरह से काम होगा। फटाफट से राम जाएगा किसके पास? स्टॉक एक्सचेंज। बोले स्टॉक एक्सचेंज सुनो ना, आज दिन आ गया है, प्लीज मुझे शेयर दे दीजिए। कितने रुपए में? प्लीज मुझे कितने रुपए में, बात कितने रुपए में हुई थी? बात हुई थी पांच सौ रुपए में, प्लीज मुझे पांच सौ रुपए में शेयर दे दीजिए। राम स्टॉक एक्सचेंज से शेयर मांगेगा कितने रुपए में? 500 में। 500 में लेकर आएगा और मार्केट में बेच देगा कितने रुपए में? 600 रुपए में। क्या राम को प्रॉफिट हुआ? यस, 500 में खरीदा था और 600 रुपए में बेच दिया। बताओ कितने का प्रॉफिट? 100 रुपए का। लेकिन इस काम के लिए उसने पहले से कितना खर्च किया है? 20 रुपए खर्च कर चुका है, तो भी प्रॉफिट है राम को। और कितने रुपए का प्रॉफिट है? तो भी 80 रुपए का प्रॉफिट है। ठीक। अब एक बात, श्याम जो ऑप्शन राइटर उसको प्रॉफिट हो रहा कि लॉस, जरा सोचते हैं, उसके एंगल से भी तो सोचते हैं, इसके एंगल से सोचते हैं होगा क्या। राम जैसे ही आएगा स्टॉक एक्सचेंज के पास शेयर मांगने के लिए, जैसे ही आएगा स्टॉक एक्सचेंज के पास शेयर मांगने के लिए, तो अब प्रॉब्लम किसका? प्रॉब्लम है श्याम का। शेयर लाए तो कहां से लाए? मार्केट से ही खरीदना पड़ेगा। और मजबूर बेटे, क्या श्याम मना कर सकता है? श्याम मना नहीं कर सकता, उसको मार्केट से खरीदना ही पड़ेगा। तो मार्केट से खरीदेगा, सोचो कितने रुपए में? 600 रुपए में खरीदेगा। और कितने रुपए में देना पड़ेगा? मजबूरी है, 500 रुपए में देना पड़ेगा। सर 100 रुपए का लॉस हो गया। हाँ, पर 20 रुपए तो पहले इसके जेब में आ चुका था, लॉस है पर अब 100 का नहीं है, अब 20 रुपए तो, तो कितने का लॉस है? 80 रुपए का लॉस है, माइनस अस्सी। सर एक्चुअल में हम ऐसा करेंगे क्या? एक्चुअल में हम स्टॉक, एक्चुअल में कुछ नहीं होता। एक्चुअल में बताओ कितने रुपए हो गए शेयर का प्राइस? 600।
श्याम जाएगा, सॉरी राम जाएगा, कहेगा भैया स्टॉक एक्सचेंज सौ रुपए दीजिए, और सौ रुपए कौन किसको देगा? श्याम राम को दे देगा, बात खत्म। This is pay off बोलते, सौ रुपए मिल जाएगा। सौ रुपए किसको मिलेगा? राम को। कौन देगा? श्याम। क्या कोई शेयर खरीदा जाएगा? नहीं। क्या कोई बेचा जाएगा? नहीं। सीधी सी बात है, प्राइस बढ़ा तो इसका फायदा है राम का। यही काम चलता है एक्चुअल में। पर मुझे स्टोरी बनाकर समझाना पड़ रहा है। क्यों सर? ये तो हमको वैसे भी समझ में आ रहा है, बेटी स्टोरी बनाकर इसलिए समझाना पड़ रहा है क्योंकि आपको जब क्वेश्चन आएगा तो ये स्टोरी आपको लिखना पड़ेगा सर, प्रॉब्लम यही है। ओके ठीक है सर, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से पहले कवर करें, उसके बाद आप प्रैक्टिकल नॉलेज देते रहना। ठीक, किस्मत से अगर अब आपका नंबर है, मार्केट प्राइस मान लो सात सौ रुपये हुआ, बताओ राम को कितने का फायदा? सोचिए राम को कितने का फायदा, आपके पास सोचने का टाइम, मैं भी सोचता हूं। पांच सौ में शेयर खरीदूंगा और सेवन हंड्रेड में बेच दूंगा। दोस्तों दो सौ में से बीस काट सर वन एटी, एक सौ अस्सी, बिल्कुल सही सर। इसका कितने का लॉस? आप खुद सोच के देखो, पांच सौ में शेयर, सॉरी मार्केट से मुझे मजबूरी में सेवन हंड्रेड में शेयर खरीदना पड़ रहा है और फाइव हंड्रेड में ट्रांसफर करना पड़ रहा है, मतलब सर दो सौ रुपए का लॉस माइनस बीस रुपए का प्रीमियम मिल गया था मुझको, तो एक सौ अस्सी का लॉस। सर इसका मतलब ये हुआ कि जितना राम का प्रॉफिट होगा उतना ही श्याम का लॉस होगा। हाँ भाई हाँ, स्टॉक एक्सचेंज को तो ब्रोकरेज मिलेगा। किसी किसी को ऐसा लगता है सर ये प्रीमियम का अमाउंट तो स्टॉक एक्सचेंज को मिलना चाहिए, नहीं, स्टॉक एक्सचेंज को तो ब्रोकरेज मिलता है, ब्रोकरेज। ओके सर, ब्रोकरेज भी पिक्चर में लाओ, नहीं बेटे नहीं, संभाल नहीं पाओगे, पहले आराम आराम से बातें चलते। तो अगर मैं इसको इस लैंग्वेज में बोलूं, बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में मैं ये बोलता हूं, अभी और आगे चलते और एक प्राइस लिखता हूं, मार्केट प्राइस। अब आपका नंबर है, अगर शेयर का प्राइस चार सौ रुपए हो गया तो क्या होगा? फोर हंड्रेड हो गया। आज से तीन महीने बाद शेयर का प्राइस चार सौ रुपए हो गया, अब क्या होगा? राम जाएगा, राम कितने में खरीदेगा? सर फाइव हंड्रेड में खरीदेगा, और कितने में? चार सौ रुपए में। क्या राम पागल हो गए हैं? नहीं। राम ने कहा भाई इसी बात का तो डर था, इसलिए प्लीज स्टॉक एक्सचेंज, क्या मेरे पास ऑप्शन है? हाँ। क्या मेरे पास राइट है? यस, राइट है कि मैं शेयर खरीद सकता हूं फाइव हंड्रेड में, पर मेरा ऑब्लिगेशन नहीं कि मुझे खरीदना ही पड़ेगा। राम का ऑब्लिगेशन नहीं, सिर्फ सिर्फ राइट है। It means अब क्या राम, इसको बोलते ऑप्शन एक्सरसाइज करेगा कि नहीं? अब राम ऑप्शन एक्सरसाइज नहीं करेगा, अब जाएगा ही नहीं, बात खत्म।
It means sir Ram को अगर प्राइस बढ़ेगा, प्राइस बढ़ेगा कितने से, 500 से प्राइस बढ़ेगा तो राम ऑप्शन एक्सरसाइज करेगा, राइट। ये मैं फिर, मैं इस प्राइस को देख रहा हूं, मैं करंट मार्केट प्राइस को नहीं देख रहा हूं। It means अगर प्राइस एक्सरसाइज प्राइस से ऊपर होगा तो राम ऑप्शन एक्सरसाइज करेगा, अगर एक्सरसाइज प्राइस से कम होगा तो राम ऑप्शन एक्सरसाइज करेगा ही नहीं, और करेगा ही नहीं तो राम को लॉस तो है, और कितने रुपए का लॉस है, वो जो शुरू में दिया था ना कितना, 20 रुपए, उसी का लॉस हो सकता बस। It means उसको लॉस है कितने रुपए का, 20 रुपए, और इस भाई साहब को प्रॉफिट है कितने रुपए का, 20 रुपए का, क्योंकि इसको मिल गया। अच्छा हुआ यार राम आया ही नहीं, अगर राम आता ही नहीं है तो वो 20 रुपए मैंने जो रखा था ना वो मेरे, कोई दिक्कत की बात नहीं। ओके सर, अगर सर मार्केट प्राइस मान लो 300 हो जाता है, 300, दिक्कत की और समस्या नहीं है सर, राम ऑप्शन एक्सरसाइज ही नहीं करेगा, प्राइस बढ़ेगा तभी तो राम ऑप्शन है। मतलब सर इसका लॉस कितना होगा, बीस ही रुपए होगा सर, और इसका प्रॉफिट कितना होगा, बीस ही रुपए होगा। बात समझ में आ रही है? बिल्कुल ध्यान से सर, समझ में थोड़ा बहुत आ रहा है कि सर प्राइस बढ़ेगा तो राम ऑप्शन एक्सरसाइज करेगा। सर जितना प्राइस बढ़ेगा राम को उतना फायदा होते जाएगा, प्राइस बढ़ते जाए राम को फायदा, मान लो 1000 हो गया तो भी फायदा। मतलब सर इसका जो प्रॉफिट है वो अनलिमिटेड है, बिल्कुल प्राइस बढ़ते, पर जो सर इसका लॉस अगर मैक्सिमम हुआ, मैक्सिमम, तो लॉस सिर्फ और सिर्फ कितने का हो सकता है, 20 रुपए का प्रीमियम का लॉस हो सकता है। सर इसकी बात करो ना आप, श्याम की बात, श्याम भाई साहब को प्राइस बढ़ेगा, प्राइस बढ़ेगा तो राम आएगा शेयर खरीदने, क्या श्याम मना कर सकता है? नहीं कर सकता। It mean sir इसका लॉस जो है, लॉस वो तो अनलिमिटेड हो सकता है बिल्कुल सर, लेकिन जो प्रॉफिट होगा, प्रॉफिट, प्रॉफिट श्याम को कब होगा? श्याम को तभी प्रॉफिट होगा जब राम आएगा ही नहीं, और राम आएगा ही नहीं। क्या ये फोर्स कर सकता है? ये फोर्स नहीं कर सकता। इसकी बात समझ रहा मीन्स इसका क्या ऑब्लिगेशन है श्याम का? हाँ, ऑब्लिगेशन का मतलब, मतलब समझ रहे हो, अगर राम आता है तो भाई हमें अपनी ड्यूटी पूरी करनी पड़ेगी, हमें देना ही पड़ेगा, ऑब्लिगेशन है, पर हमारा राइट नहीं है, श्याम का राइट नहीं है कि वो राम को जबरदस्ती बोलेगा कि आपको आना ही पड़ेगा, नहीं कर सकता। ठीक है सर, धीरे धीरे बात कर ले। दो पार्टी होती है, इसका नाम क्या था? ऑप्शन होल्डर, इसका नाम ऑप्शन राइटर। ये भाई साहब क्या करता है, एडवांस में प्रीमियम देता है, किसको? स्टॉक एक्सचेंज, और ये प्रीमियम का अमाउंट स्टॉक एक्सचेंज किसको ट्रांसफर कर देता है? ऑप्शन राइटर को या ऑप्शन सेलर को। ठीक है, ठीक है, ऑप्शन राइटर बोल रहा हूं, ठीक है।
ठीक है सर। सर इसका क्या है? इसका right, right but not obligation, obligation है, राइट बट नॉट ऑब्लिगेशन किस चीज का? To buy a share, to buy a share at rupees 500 at exercise price, right but not obligation. और इसकी बात करूं, ऑब्लिगेशन है इसका, इसको देना ही पड़ेगा, but not right, obligation but not right. Profit इसको अनलिमिटेड, लॉस सिर्फ और सिर्फ 20 रुपए का, लॉस अनलिमिटेड और प्रॉफिट सिर्फ और सिर्फ 20 रुपए का। ठीक है सर, यहां तक बात समझ में। बस एक बात बताऊं, एक सिंपल सी बात पूछिए सर। यस, कोई भी बंदा श्याम क्यों बनना चाहेगा? राम ही बनेगा। इट मीन्स दुनिया में अगर आप इंटेलिजेंट हो तो दुनिया में सभी लोग इंटेलिजेंट है। अगर कोई किसी को बनना भी रहा फ्यूचर में अगर, तो वो सर ऑप्शन बाय करेगा ना, वो ऑप्शन बायर बनेगा, ऑप्शन सेलर बनेगा ही क्यों? सबसे मुश्किल बात है। बिल्कुल सही, ये तो क्वेश्चन है। लेकिन एक बात बताओ, मैं आपसे कुछ बोल रहा हूं, आंसर देना, फिर धीरे से बात करूंगा। लॉटरी खेला है आपने? लॉटरी, लॉटरी में होता क्या है, मान लो 10 रुपए की लॉटरी की टिकट है, आपने लॉटरी की टिकट खरीदा, ठीक है सर, किसी भी लॉटरी कंपनी से, लॉटरी कंपनी से आपने 10 रुपए की लॉटरी खरीदा, अगर लॉटरी लग जाती तो आपको 1 लाख रुपए मिलेगा, और सर नहीं लगती तो बोलो आपका कितना गया, 10 रुपए। तो आप लॉटरी खेलने वाले जिसका मैक्सिमम लॉस कितने का हो सकता है, 10 रुपए का, पर प्रॉफिट कितना हो सकता है, बहुत सारा, 1 लाख रुपए प्रॉफिट हो सकता है। और एक है लॉटरी कंपनी, उसको आपकी तरफ से सिर्फ कितना और मिल रहा है, 10 रुपए, पर अगर आपकी लॉटरी लग गई तो कितना देना पड़ेगा, 1 लाख। जरा सोच के देखना, एक है लॉटरी खेलने वाला, सो सिर्फ 10 रुपए दे रहा हूं मैं, राम, सिर्फ मेरा 10 रुपए का लॉस हो सकता, प्रॉफिट अनलिमिटेड, लॉटरी खेलने वाला। एक है लॉटरी कंपनी जिसका प्रॉफिट आपकी तरफ से सिर्फ और सिर्फ 10 रुपए का होगा, पर अगर आपकी लॉटरी लग गई तो 1 लाख। दुनिया में कौन ज्यादा सक्सेसफुल होता होगा, एक पर्सन जो लॉटरी खेलता है या फिर लॉटरी कंपनी? मतलब सर श्याम लॉटरी कंपनी है, हाँ बेटे श्याम लॉटरी कंपनी है, और राम लॉटरी खेलने वाला, कौन ज्यादा सक्सेसफुल है? सर सुनो एक बात और, जो लॉटरी कंपनी है वो सिर्फ राम के साथ थोड़ी डील करती होगी, वो तो अलग अलग, बट आगे मैं वही तो आपको समझाऊंगा धीरे से धीरे से, वही कि कुछ स्ट्रेटजी बनाई जाती है, ठीक है। तो अभी आपको, आप भी इतनी बात समझ लीजिए, ये भी पिक्चर में है, ये भी पिक्चर में है। अगर ऑप्शन बायर है दुनिया में तो ऑप्शन सेलर भी है, और ऑप्शन सेलर होता है, ठीक है, ओके, ठीक है, यहां तक काफी कुछ बात समझ में आ गई। अब एक बात और, ये प्रॉफिट लॉस निकालना आ गया कि आपको? यस सर। एक बार और ट्रायल मारे क्या? ओके सर, ठीक है, फिर लिख लेंगे। अगर मार्केट प्राइस 520 रुपए हुआ था, आराम से सोचना, बिल्कुल आराम से सर, अगर मार्केट प्राइस 520 हुआ तो सोच के देखते हैं, राम जाएगा, शेयर खरीदेगा कितना, 500 में, कितने में बेच देगा, 520 रुपए में बेच देगा। सर राम को तो 520 रुपए में बेचा, मतलब 20 रुपए का प्रॉफिट, पर प्रीमियम का देना पड़ा था तो वो कट गया, तो बात खत्म। तो सर राम फिर जाएगा ही। सर 520 रुपए अगर शेयर की कीमत हुई तो बताओ राम ऑप्शन एक्सरसाइज करेगा कि नहीं करेगा? आराम से सोचो। अगर राम जाता ही नहीं शेयर खरीदने, नहीं जाता, तो क्या राम को लॉस हो जाएगा? यस, राम जाएगा, जाना ही पड़ेगा, तभी तो it means Ram जाएगा और 500 रुपए में शेयर खरीदेगा और कितने में बेच देगा, 520 रुपए में बेच देगा। तो 20 रुपए का प्रॉफिट और 20 रुपए जो दिया था वो एक्सपेंसेस जीरो, इसको ब्रेक इवन पॉइंट बोलते हैं, जीरो। पर क्या राम ऑप्शन एक्सरसाइज करेगा? हाँ, एक्सरसाइज करेगा, तभी तो वो 20 रुपए की रिकवरी हो पाएगी। इसको कितने का प्रॉफिट, कोई दिक्कत की बात नहीं। इसको ये 520 रुपए में मार्केट से शेयर खरीदेगा और 500 रुपए में ट्रांसफर करेगा, तो इसको कितने का, इसको सर 20 रुपए का प्रॉफिट है, 20 रुपए का लॉस है, पर लॉस जो शुरू में मिला था ना प्रीमियम 20, उससे कट जाएगा, तो फाइनली इसका भी क्या जाएगा, जीरो। ठीक है यहां तक? यस। हम लोग क्या करेंगे, हम लोग फोकस किस पे करेंगे, एक्सरसाइज प्राइस, प्रॉफिट लॉस निकालने के लिए। ये है एक्सरसाइज प्राइस। राम कब ऑप्शन एक्सरसाइज करेगा, जब इससे प्राइस बढ़ेगा तब एक्सरसाइज करेगा, नहीं तो नहीं करेगा। और होता क्या है, सुना ध्यान से, हम लोग करते कैसे काम, स्टॉक एक्सचेंज एक्चुअल कैसे होता सुनना। राम को कब फायदा, जब 500 से ऊपर, मान लो शेयर का प्राइस कितना हो गया 600, राम कब ऑप्शन एक्सरसाइज करेगा, जब 500 से ऊपर होगा। अगर प्राइस हो गया 600 तो राम कहेगा कि ठीक है भैया स्टॉक एक्सचेंज दे दो, 500 से बढ़ा कितना हो गया 600, तो प्लीज 100 रुपए मुझे दे दीजिए, 100 रुपए ले लेगा, 20 रुपए का खर्च हुआ था तो भी कितने का 80। अगर शेयर का प्राइस 700 हुआ तो क्या राम, राम ऑप्शन एक्सरसाइज करेगा? यस। 500 700 कितने का, 200 रुपए का डिफरेंस, किससे लेगा, स्टॉक एक्सचेंज से। 20 रुपए जो दिया था उसको काटने के बाद भी 180।
अगर 400 हुआ तो राम ऑप्शन एक्सरसाइज ही नहीं करेगा। एक्सरसाइज कब करेगा? जब 500 से ऊपर होगा। It means यहाँ राम का लॉस कितने का होगा? 20 रुपए का। अगर 300 रुपए हुआ तो राम ऑप्शन एक्सरसाइज नहीं करेगा, लॉस कितने का होगा? 20 रुपए का। अगर 520 हुआ तो राम ऑप्शन एक्सरसाइज करेगा, कितना मिलेगा स्टॉक एक्सचेंज से? 20, 3 महीने बाद, और 20 तो वो दे चुका है, तो फाइनली क्या है? जीरो। सर तो हम ऐसा नहीं सोचेंगे कि हाँ बेटे ऐसा कुछ भी नहीं सोचना कि राम जाएगा शेयर खरीदेगा मार्केट में बेचेगा, ये सिर्फ हम सोचते हैं, ये हमको कॉपी में हो सकता है लिखना पड़े, लेकिन एक्चुअल में जो डिफरेंस होता है वो राम को मिल जाता है और कौन देता है? श्याम देता है। ठीक है जी, यहाँ तक बात समझ में आ रही है? यस। अब सुनना मेरी बात, धीरे धीरे लिखना पड़ेगा, इन दोनों के बीच में डिफरेंस आता है लिखने के लिए। तो फाइनल हुआ, कितनी पार्टी हुई? दो, राम और श्याम। राम कौन है? ऑप्शन बायर। श्याम कौन है? Option seller. It means पहला डिफरेंस राम का क्या होता है? Right but not obligation, right but not obligation. पर इसका क्या होगा? ऑब्लिगेशन। ऑब्लिगेशन सर जी इसकी ड्यूटी है, इसको तो देना ही पड़ेगा share. Obligation but not right. इसका मैक्सिमम प्रॉफिट अनलिमिटेड सर, मतलब दूसरा डिफरेंस। अच्छा इसको क्या देना पड़ता? अच्छा और एक बात समझ लो, एक बार और समझा देता हूं, टेंशन चलो लिख तो लेते हैं। इसका दूसरा difference, unlimited profit but loss up to premium. Maximum loss इसका कितना होगा? Premium amount. प्रॉफिट कितना होगा? अनलिमिटेड। पर इस भाई साहब के साथ प्रॉब्लम दूसरी है, यहां क्या हो सकता है? Unlimited loss, और मैक्सिमम प्रॉफिट कितना हो सकता है? प्रीमियम जो मिला बस उतने में खुश रहो, प्रीमियम अमाउंट। ठीक है, दो चीजें तो समझाया। ओके सर, ठीक है, यहाँ तक बात समझ में आई। अब सोच के बताना किस तरह पूरी स्टोरी घुमाकर बताना आराम से। मान लो तीन महीने बाद शेयर का प्राइस तीन महीने बाद दो हजार रुपए हो गया। सर अगर शेयर का प्राइस दो हजार रुपए हो गया तो सोच के देखो बेटे क्या होने वाला। सर राम की तो खुशी का ठिकाना नहीं। यस, क्या वो ऑप्शन एक्सरसाइज करेगा? हाँ सर हाँ, वो जाएगा स्टॉक एक्सचेंज के पास और स्टॉक एक्सचेंज से शेयर खरीदेगा। कितने में? 500 में। उसको मालूम है कि 2000 रुपए प्राइस हो गया तो 500 में शेयर खरीद के मैं 2000 रुपए में बेच दूँगा, तो मेरा तो फायदा ही फायदा है। तो पहुँच गया, किसके पास पहुँच गया? स्टॉक एक्सचेंज के पास। बोले स्टॉक एक्सचेंज सुनो सुनो सुनो, आज वो दिन आ गया है, प्लीज कितने में बात हुई थी हमारी? 500 में, प्लीज वो शेयर मुझे 500 में दे दीजिए। मेरी बात फिर से समझ रहा हूं, आप इसको लेकर कंफ्यूज नहीं होना। ये जो क-, मार्केट प्राइस है ये कुछ भी हो सकता है। ये मान लो आज का मार्केट प्राइस 490, this current market price है, और बात कितने में हुई है? 500 में। ठीक है, this is access. मैं इसको पर फोकस करूँगा टोटली इस पे, मुझे आज की मार्केट प्राइस से मतलब नहीं है, मुझे मार्केट, मुझे एक्सरसाइज प्राइस से मतलब है। ठीक है, चलो जी, तीन माह हो चुके हैं, राम पहुँच, और शेयर का प्राइस कितना हो चुका है? दो हजार रुपए हो चुका है। राम पहुँच गए किसके पास? स्टॉक एक्सचेंज के पास। और स्टॉक एक्सचेंज बोलते प्लीज स्टॉक एक्सचेंज मुझे शेयर तो दे दो। अब स्टॉक एक्सचेंज बोले रुक जाओ रुक जाओ, बोले मार्केट में क्या कीमत होगी? बोले दो हजार हो गई, मैंने तो पहले ही बोला था होगी दो हजार रुपए कीमत हो गई। अब स्टॉक एक्सचेंज बोलता ठीक है मैं अरेंजमेंट करता हूँ। फोन लगाया, किसको फोन लगाया? श्याम को। क्या बोलने के लिए कि भैया शेयर ला दो, मार्केट से खरीद के ला दो, क्योंकि आपने पहले ही बोला था मैं ला कर दूँगा। फोन लगाता है किसको? स्टॉक एक्सचेंज श्याम को, और श्याम का मोबाइल स्विच ऑफ है। ओह, अब क्या करें सर, क्या करेंगे, समझ में नहीं आ रहा बेटे, श्याम का मोबाइल ही स्विच ऑफ है, अब क्या करें। और राम तो आकर बैठ गए, राम इंतजार कर रहे, स्टॉक एक्सचेंज बोलो ना यार, बोल क्यों ना रहे, शेयर तो दो आप, जल्दी करो अरेंजमेंट। और स्टॉक एक्सचेंज फोन लगाया जा रहा है किसको? श्याम को। श्याम का मोबाइल ही बंद है। अब कौन फंस गया बीच में? Stock exchange. क्या स्टॉक एक्सचेंज राम से बोल सकता, हाथ खड़े कर सकता कि भैया है ही नहीं है, वो फोन नहीं उठा रहा सामने वाला? स्टॉक एक्सचेंज डिफॉल्ट नहीं कर सकता, आज तक डिफॉल्ट नहीं किया।
अब कौन बीच में कौन फंसा है, बीच में कौन फंसा है, बीच में फंस गया है स्टॉक एक्सचेंज। किसकी वजह से? श्याम ने प्रॉमिस किया था, कि वादा किया था, कॉन्ट्रैक्ट किया था कि मैं ला कर दूंगा। लास्ट एंड टाइम पर, लास्ट टाइम पर उसने एंड टाइम पर क्या कर दिया, मोबाइल बंद कर दिया। सोचो श्याम का मोबाइल बंद हो सकता है कि हो ही नहीं सकता, क्योंकि श्याम के पास ऑप्शन है, आए तो ठीक और ना आए तो ठीक। It means इसका टेंशन नहीं है स्टॉक एक्सचेंज को, टेंशन किसका, इसका। सोच के देखो, जब कॉन्ट्रैक्ट होगा जिस दिन भी, आज अगर कॉन्ट्रैक्ट होगा तो स्टॉक एक्सचेंज शक की निगाहों से किसको देखेगा? क्या राम को देखेगा? नहीं, क्योंकि राम का तो ऑप्शन है, आओ तो ठीक ना आओ तो ठीक। स्टॉक एक्सचेंज शक की निगाहों से देखेगा श्याम को कि भैया श्याम लास्ट टाइम पर, लास्ट मोमेंट पे अगर धोखा दे दिया तो मैं फंस जाऊंगा। स्टॉक एक्सचेंज को टेंशन है। इस चक्कर में स्टॉक एक्सचेंज बोलता है जिस दिन कॉन्ट्रैक्ट होता उसी दिन कि श्याम सुनो भाई, कल को अगर आपका मोबाइल बंद होगा तो मैं प्रॉब्लम में फंसूंगा, तो प्लीज आप कुछ पैसे हमारे पास सिक्योरिटी डिपॉजिट करवा दीजिए। सिक्योरिटी डिपॉजिट स्टॉक एक्सचेंज में उस शब्द को नाम दिया जाता है मार्जिन। तो श्याम को मार्जिन जमा करना पड़ेगा किसके पास? स्टॉक एक्सचेंज के पास। ओके सर, इस भाई साहब को क्या देना पड़ता है आज के ही दिन एडवांस में क्या देना पड़ता है? प्रीमियम, जो किसके पास ट्रांसफर हो जाता है? श्याम के पास। श्याम को सिक्योरिटी डिपॉजिट मतलब मार्जिन मनी जमा करना पड़ता है किसके पास? स्टॉक एक्सचेंज के पास। वो एक्सपेंसेस नहीं है, वो पैसा वापस मिल जाता है, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, पर भाई डिपॉजिट तो करना पड़ेगा। लेकिन प्रीमियम एक टाइप का एक्सपेंसेस है। It mean सीधी सीधी बात करूं, लास्ट थर्ड वाला पॉइंट मैं लिखवा रहा हूं कि ऑप्शन बायर को एडवांस में क्या देना पड़ता है? प्रीमियम अमाउंट, जबकि ऑप्शन राइटर को, ऑप्शन राइटर को एडवांस में मार्जिन जमा करना पड़ता है, ठीक है, किसके पास? स्टॉक। तीसरा पॉइंट हो गया, तो यहां क्या हो जाएगा? प्रीमियम, प्रीमियम, और यहां जमा का क्या करना पड़ता है? मार्जिन। इस भाई साहब को मार्जिन जमा करना पड़ेगा, ठीक है। अब एक बात और बची हुई है, वो थोड़ी सी मुश्किल है, मुझे नहीं मालूम आपको समझ में आएगा नहीं आएगा, आप झेल पाओगे नहीं झेल पाओगे, पर वो बात बिल्कुल ठीक से समझना।
किस रेट पर बात हुई है। राम का ये कहना है कि भगवान शेयर का प्राइस पाँच सौ रुपए से ज्यादा हो जाना चाहिए, बढ़ जाना चाहिए। ठीक है, अब ध्यान से सुनना। अब राम कॉन्ट्रैक्ट हो चुका है किसके बीच में? राम और श्याम के बीच में कॉन्ट्रैक्ट हो चुका है। राम भगवान, भगवान से राम क्या चाहेगा? शेयर का प्राइस बढ़े, और श्याम क्या चाहेगा? शेयर का प्राइस कम। अब राम के पास भगवान प्रसन्न होते हैं राम पर, बिल्कुल ध्यान से समझना बट्टे। और राम से बोला जा रहा है, भगवान बोल रहे हैं कि राम वरदान मांगिए, आप क्या वरदान मांगा? बोले ठीक है भगवान, आप एक काम करो, प्लीज शेयर का प्राइस 500 है ना, उसको बढ़ा दो, खूब कर दो, एक हजार दो हजार रुपए प्राइस कर दीजिए। बोले ऐसा टाइप का वरदान नहीं। बोले किस टाइप का वरदान? बोले मैं शेयर का प्राइस को या तो, अब बेटे बिल्कुल ध्यान से सुनना, या तो पचास रुपए में चेंज कर सकता हूं या तो सौ रुपए में। और सुनो, बढ़ाऊंगा नहीं, चेंज करने की बात कर सकता हूं, मतलब बढ़ा भी सकता हूं, कम भी कर सकता हूं, बढ़ा भी कर सकता हूं, या डेढ़ सौ रुपए बढ़ा भी सकता हूं, कम भी कर सकता हूं। ये बोलो कि कौन सा अमाउंट आपको पसंद है। फिर से ध्यान से सुनना, राम से भगवान, राम से कह रहे हैं कि मैं आपको वरदान देना चाहता हूं, आपको कोई एक अमाउंट सेलेक्ट करना है। मैं पचास से भी अप डाउन कर सकता हूं, सौ रुपए से भी अप डाउन कर सकता हूं, और एक सौ पचास रुपए से बढ़ा भी सकता हूं, लेकिन सुनो कम भी कर सकता हूं। मतलब फ्लक्चुएशन में कम भी कर सकता हूं, ज्यादा भी कर सकता हूं। आपको एक अमाउंट सेलेक्ट करना कि आप पचास रुपए से फ्लक्चुएशन चाहते हो या सौ या डेढ़ सौ रुपए। अब राम सोच रहा है यार अगर पचास रुपए बढ़ेगा तो मैं पचास का फायदा, पचास गिरा तो बीस रहेगा, सौ बढ़ा तो सौ का फायदा, सौ मतलब प्रीमियम को एक थोड़ा सा मतलब अस्सी का फायदा, चलो ठीक। और सर अगर सौ गिरा तो बीस ही का तो लॉस, सर डेढ़ सौ रुपए, डेढ़ सौ रुपए, डेढ़ सौ रुपए, डेढ़ सौ रुपए, तो सर डेढ़ सौ का फायदा, बीस काट लेंगे। पर अगर गिरा तो भी, इसका मतलब अब राम के मन में एक बात आ रही, अगर प्राइस बढ़ेगा तो फायदा ही फायदा, प्राइस गिरेगा तो सिर्फ बीस रुपए का लॉस। तो ये तो भगवान से कहेगा भगवान पूरा मार्केट, मार्केट बिल्कुल बहुत ज्यादा फ्लक्चुएशन है, या तो भगवान दो हजार से बढ़ा दो या तो दो हजार से कम कर दो। अगर दो हजार से बढ़ा, क्योंकि आप मुझे ये नहीं बोल रहे ना कि सिर्फ बढ़ेगा बढ़ेगा, ये बोल रहे बढ़ भी सकता कम भी हो सकता, तो करना है तो थोड़ा बड़ा करो। It means या तो दो हजार रुपए से बढ़ा दीजिए, अगर दो हजार रुपए से बढ़ा दीजिए तो मेरा बड़ा सारा फायदा, या तो पूरा मार्केट क्रैश कर दो, कितना जाएगा, बीस ही जाएगा। तो बताओ राम क्या चाहेगा मार्केट, ज्यादा फ्लक्चुएशन होना चाहिए कि कम फ्लक्चुएशन होना? वॉलेटिलिटी बोलते हैं, वॉलेटिलिटी तो राम क्या चाहेगा? वॉलेटाइल मार्केट ज्यादा फ्लक्चुएट होना चाहिए कि कम फ्लक्चुएट होना चाहिए? ज्यादा। अगर कम फ्लक्चुएट होगा तो राम का थोड़ा सा फायदा होगा, थोड़ा सा, पर लॉस तो उतना ही होना है। पर बहुत ज्यादा फ्लक्चुएट होगा तो राम का बड़ा सारा फायदा हो सकता है, पर लॉस तो उतना ही होना है। तो it means ये क्या चाहेगा कि जो फ्लक्चुएशन है, जो वॉलेटिलिटी है, वो बहुत ज्यादा हो। श्याम की बात करें, श्याम से भी भगवान ने कहा वरदान मांगो। श्याम कहता साहब अगर प्राइस बढ़ा, अगर मान लो दो सौ रुपए से बढ़ा तो मेरा तो बहुत ज्यादा लॉस है, बहुत ज्यादा, पर दो सौ से कम हुआ तो सिर्फ बीस ही का प्रॉफिट, और फिर और ज्यादा बढ़ा तो फिर तो मेरा और भी ज्यादा लॉस है, पर प्रॉफिट से भी तो भगवान फ्लक्चुएशन प्लीज ज्यादा मत करना, क्योंकि मेरा फायदा तो कुछ है नहीं, बीस का ही है, लेकिन अगर आपने ज्यादा फ्लक्चुएशन कर दिया तो मेरा बड़ा सारा लॉस होगा। It means Ram क्या चाहेगा? बहुत ज्यादा वॉलेटिलिटी हो मार्केट में, और श्याम क्या चाहेगा? वॉलेटिलिटी कम हो। This is point number four, difference में लिखवा रहा हूं। थ्योरी जो है ना बेटे, मैं यही याद करवा दूंगा। Point number four, it means ये वॉलेटिलिटी पसंद करेगा, लव्स वॉलेटिलिटी, और यहां सर क्या लिखते हैं? हेट्स वॉलेटिलिटी, फ्लक्चुएशन लिख सकते हैं। ठीक, एग्जाम में आया हुआ सर, मेरी जिम्मेदारी है कि मैं आपको याद करवा दूं। थ्योरी जितना मेरी बात समझो, प्रैक्टिकल हम करने वाले, पर जितना आपका प्रैक्टिकल इंपॉर्टेंट है उतना ही थ्योरी इंपॉर्टेंट है। चार चार नंबर का क्वेश्चन आता है और इस तरह से मैं आपको याद करवा दूं कि आपका टेंशन ही खत्म हो जाए। हालांकि इसको क्या लग रहा था, प्राइस बढ़ने वाला है, ऐसे ऑप्शन का नाम है, इस ऑप्शन का नाम होता है कॉल ऑप्शन। बाप रे बाप, it means option contract भी, ऑप्शन भी दो टाइप के होते हैं, एक होता है कॉल ऑप्शन, एक होता है पुट ऑप्शन। पुट ऑप्शन भी मैं समझा देता हूँ। इसका नाम क्या है? इसका नाम है कॉल ऑप्शन, एक्चुअल में कॉल ऑप्शन। चलो खैर, अभी तो मैं काम काम की बात करूं। आ, कितनी पार्टी होती है सर? कितनी पार्टी होती है? दो पार्टी होती है। एक का नाम क्या होता है? ऑप्शन होल्डर, और एक का नाम क्या होता है? Option writer. एग्जाम में आया हुआ theory short note, parties in option contract, there are two parties in option contract. ये पार्टी नहीं है, स्टॉक एक्सचेंज पार्टी नहीं है। एक है ऑप्शन होल्डर और एक है option writer. Option holder difference दिखाइए, डिफरेंस ऑप्शन होल्डर दिख रहा है राइट बट नॉट ऑब्लिगेशन, जब किसके पास क्या होगा? ऑब्लिगेशन बट नॉट राइट। इसको एडवांस में क्या जमा करना होता है? प्रीमियम, जो कि किसको ट्रांसफर हो जाता है? ऑप्शन सेलर को। इस भाई साहब को क्या जमा करना था? मार्जिन मनी किसके पास? स्टॉक एक्सचेंज के पास। तीसरा प्रॉफिट, इसका जो प्रॉफिट होगा वो कितना होगा? अनलिमिटेड, पर मैक्सिमम लॉस कितना होगा? सिर्फ प्रीमियम। इसकी बात करो तो इसकी बात अनलिमिटेड लॉस होगा, पर मैक्सिमम प्रॉफिट कितना होगा? Premium amount. ये क्या हो कहेगा? ये कहेगा वॉलेटिलिटी बहुत ज्यादा हो, ये क्या कहेगा? वॉलेटिलिटी कम। यहां तक ठीक है, ओके। अभी पिक्चर बाकी है। राम को क्या लग रहा था? शेयर का प्राइस बढ़ने वाला है। अब सुनना ध्यान से, और एक बात थोड़ा स्पीड से लेंगे इस बार, आप, आपको बात समझ में आ गई। फिर से वो एक पर्सन राम, स्टॉक एक्सचेंज, option holder, option right, ठीक है। आज शेयर की कीमत कितनी है? आज शेयर की कीमत है रुपीस फाइव हंड्रेड। अब की बार राम को क्या लग रहा? अब की बार राम को ऐसा लग रहा है कि शेयर का प्राइस बढ़ने वाला नहीं है, शेयर का प्राइस आज से तीन महीने बाद कम होने वाला। It means Ram को लग रहा है कि शेयर का प्राइस कम होने वाला, ठीक। तो अब मतलब कितना होने वाला है? मतलब राम को ऐसा लगा चार सौ रुपए कीमत होने वाली है आज से तीन महीने बाद। जो शेयर आज कितने का है? पांच सौ रुपए का, वो तीन महीने बाद मार्केट में कीमत कितनी होने वाली है? चार सौ रुपए में। और फिर राम के मन में एक बात आई, फिर से ये ऑप्शन बाय, मैं ऑप-, इसी के एंगल से बात कर रहा हूं। It mean sir ये दो तरह से सोच सकता है। यस, ये पहली तरह से ये हो सकता है प्राइस बढ़ेगा तो मैं क्या करूंगा। अब क्या सोच रहा है, प्राइस कम होगा तो मैं क्या करूंगा, ठीक, ओके सर। तो अब ये सोच रहा प्राइस कम होगा, फिर गए स्टॉक एक्सचेंज। स्टॉक एक्सचेंज सुनो ना, बोले स्टॉक एक्सचेंज क्या है? बोले कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। बोले किस बात का कॉन्ट्रैक्ट? अब कॉन्ट्रैक्ट क्या होगा? तो कॉन्ट्रैक्ट होगा कि Ram, Ram you have option to sell share at rupees 500 after 3 months.
कॉन्ट्रैक्ट में ये लिखा कि राम आपके पास ऑप्शन है, आप तीन महीने बाद हमें ये शेयर कितने में बेच सकते हो? पांच सौ रुपए में बेच सकते हो। बस राम का टेंशन खत्म। अब इसको क्या लग रहा है कि मार्केट में कितना हो जाएगा? चार सौ। तो चार सौ में खरीदेगा मार्केट से, चार सौ में खरीदेगा और कितने में बेच देगा? पांच सौ रुपए में बेच देगा। प्राइस कम हो रहा है तो कम में खरीद के मैं पांच सौ रुपए में बेच दूंगा। It means बेचने का कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है इस बार, बेचने का कॉन्ट्रैक्ट। इसको क्या बोला जाता है? Put option. अगर मैं कहूं ऑप्शन कितने टाइप, सर पिछले एग्जांपल में राम, बेटे राम के एंगल से सोचो, पिछले एग्जांपल में राम को क्या लग रहा था? प्राइस बढ़ने वाला है, तो वो कौन सा ऑप्शन था? Call option, right to buy. यहां क्या है? राइट टू सेल, इसको क्या बोला जाता है? पुट ऑप्शन। लिख दो पुट ऑप्शन। अब बदले में क्या देना पड़ेगा? प्रीमियम बीस रुपए, ये बीस रुपए इसको ट्रांसफर हो जाएगा श्याम। ठीक, अब बस कुछ है नहीं है। अब ध्यान से समझना, अगर कीमत कितनी हो गई? चार सौ रुपए हो गई, तो सुना क्या होगा? अब, अब पूरी, अब पूरी स्टोरी सुनोगे। अगर कीमत हो गई चार सौ रुपए, तो राम जो है, राम वो चार सौ रुपए में शेयर खरीदेगा और कितने में बेचेगा? पांच सौ रुपए में बेच देगा। ये पांच सौ रुपए, पांच सौ रुपए में बेच देगा। बोलो कितने का फायदा? सौ रुपए, सौ माइनस बीस तो कितने का? अस्सी रुपए का फायदा। अब सोचो बेटे श्याम के एंगल से, अगर कीमत चार सौ रुपए हो गई तो अब क्या करेगा बेटे? इसको अब खरीदना पड़ेगा, इसका तो ऑब्लिगेशन है, इसने बेचने का कॉन्ट्रैक्ट किया तो इस भाई साहब को अब खरीदना पड़ेगा। कुछ बच्चे ना गड़बड़ करते हैं, कुछ बच्चे ये सोचते हैं ऑप्शन सेलर का मतलब है कि ये जो श्याम है ये शेयर बेचेगा। मैंने ये नहीं कहा, ये खरीद भी सकता है, ये बेच भी सकता है, डिपेंड करता कौन सा ऑप्शन है, कॉल ऑप्शन है कि पुट ऑप्शन। अगर कॉल ऑप्शन है तो इसकी मजबूरी इसको खरीदना पड़ेगा, अगर पुट ऑप्शन है तो इसकी मजबूरी इसको बेचना पड़ेगा। मतलब सर ये दोनों रोल में हो सकता, हाँ कॉल ऑप्शन है कि पुट ऑप्शन है, बस इसकी मजबूरी समझना। ये जो बीस रुपए लेकर बैठा ना आज, इसके लिए इसको दोनों ही चीजें करना पड़ सकता है। डिपेंड करता है कि इसका साथ कॉन्ट्रैक्ट किया है, अगर इसके साथ कॉन्ट्रैक्ट है खरीदने का तो भाई इसको बेचना पड़ेगा, अगर इसको आप बेचने का कॉन्ट्रैक्ट है तो इस भाई साहब को खरीदना पड़ेगा। ऑप्शन सेलर का मतलब, ऑप्शन राइटर का मतलब कभी ये नहीं हुआ कि ये ऑप्शन सेलर मतलब ये शेयर बेचेगा, शेयर खरीद भी सकता है, शेयर बेच भी सकता है, डिपेंड करता है कि ऑप्शन कौन सा। पुट ऑप्शन में सोचो, पुट ऑप्शन में इसके पास राइट है शेयर बेचने का, तो इस भाई साहब को मजबूरी में खरीदना ही पड़ेगा। कितने में? पांच सौ रुपए में खरीदेगा और मार्केट में कितने में बेचेगा? चार सौ रुपए में। It means इसका लॉस कितने का है? इसका लॉस है अस्सी रुपए का।
ठीक, अगर तीन सौ रुपए हुआ तो क्या ये ऑप्शन एक्सरसाइज करेगा? हाँ, क्योंकि इसको क्या लग रहा था बेटे, इस पे, इस टिक पे ध्यान देना, कम मतलब पांच सौ से कम हुआ। अगर पांच सौ से कम हुआ तो पांच सौ माइनस तीन सौ कितने का फायदा? कम हुआ तो लॉटरी लग गई, कम हुआ तो लॉटरी लग गई, बढ़ गया तो भूल जाओ। तो पांच सौ माइनस तीन सौ, पांच सौ माइनस तीन सौ कितना हुआ? दो सौ, दो सौ में से बीस गए तो कितना सर? एक सौ अस्सी। इसके बात करो, ये क्या सोच रहा था? प्राइस कम होना चाहिए, यहां पांच सौ माइनस तीन सौ, इसका लॉस है, कितने का लॉस है? एक सौ अस्सी। सोचने वाली बात ही नहीं, बस आप इसके एंगल से सोचिए, इसके एंगल से तो ऑटोमेटिक प्रॉफिट लॉस निकल जाएगा। तैयार हूं? अगर दो सौ रुपये हुआ तो क्या ऑप्शन एक्सरसाइज होगा? यस, क्योंकि इसको क्या लग रहा था? प्राइस कम होगा। ऑप्शन एक्सरसाइज होगा तो पांच सौ माइनस दो सौ, पांच सौ माइनस दो सौ बोलो कितने का फायदा? तीन सौ, तीन सौ में से बीस काटो तो कितना? दो सौ अस्सी। और यहां लॉस कितने का होगा? दो सौ अस्सी। सर अगर शेयर की कीमत सात सौ रुपए हुई, सात सौ, तो क्या ये भाई साहब ऑप्शन एक्सरसाइज करेगा? नहीं करेगा। कब? जब पांच सौ से नीचे। It means इसका लॉस कितने का होगा? माइनस बीस, और इसका प्रॉफिट कितने का होगा? बीस। ये कौन सा ऑप्शन था? Put option. अब हम तैयार हो चुके हैं, बिल्कुल लिखना है, थ्योरी लिखना है, थ्योरी लिखने के काम आने वाली है। तो फटाफट से बात करें। सबसे पहले क्या करें, ऑप्शन क्या होता है? ऑप्शन, तो ऑप्शन इसके एंगल से, ऑप्शन मींस राइट, इसके राम के right but not obligation. Option is a contract, option is a contract in which option holder has right but not obligation to buy. पिछला कॉल ऑप्शन में क्या कर रहा था, ये शेयर खरीद रहा था। पुट ऑप्शन, बेटे मुझे बुक की लैंग्वेज लिखवानी पड़ेगी, चलो सर लिखने की कोशिश तो करते हैं। यस, बेसिक, अब लिखने की कोशिश कर रहा हूं। हम स्टार्ट कर रहे हैं बेसिक से। बेसिक्स, बेसिक्स में point number one, option contract is a contract in which Option holder has right but not obligation to buy a sell. Option holder के पास राइट है, ऑब्लिगेशन नहीं, या तो शेयर खरीदने का, अगर शेयर खरीदने का है, शेयर खरीद लूंगा बोल रहा था, वो कौन सा ऑप्शन था? कॉल ऑप्शन, पहला वाला एग्जांपल। या तो शेयर बेच दूंगा बोल रहा था, वो कौन सा ऑप्शन? Put option. तो option contract is a contract in which option holder has right but not obligation to buy और sell an underlying asset. Underlying asset में क्या हो सकता है? शेयर वगैरह हो सकता है। एट प्री डिटरमाइंड प्राइस, जिसको हम क्या बोलते हैं? एक्सरसाइज प्राइस या स्ट्राइक प्राइस। तो ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट एक कॉन्ट्रैक्ट जिसमें option holder has right but not obligation to buy और sell an underlying asset at pre determined price on maturity. An option premium is to be paid in advance and such premium is transferred to, किसके पास ट्रांसफर हो जाता है? ऑप्शन राइटर। कौन ट्रांसफर कर देता है? बाय स्टॉक एक्सचेंज। ठीक है, पॉइंट नंबर वन में हमने क्या लिखा? डेफिनेशन। और डेफिनेशन किसके हिसाब से? बुक के हिसाब से। अगर मैं बोलूं कि ऑप्शन क्या, ऑप्शन क्या है, ऑप्शन बैटिंग का टूल्स है और उसमें बैटिंग की जाती है। आपको ऐसा लगता है प्राइस बढ़ेगा तो उस पर बैटिंग हो सकती है, प्राइस कम होगा उस पर बैटिंग हो सकती है। ये लिखोगे नंबर नहीं मिलेगा ना, लैंग्वेज तो ये लिखना पड़ेगा। ठीक है, ओके। तो पहला पॉइंट तो हो गया। दूसरे पॉइंट में क्या लिखे? दूसरे पॉइंट में लिखेंगे there are two parties in option contract. लिख ले कि सर यस, लिखोगे point number two, there are two parties in option contract. दो पार्टी होती है, एक का नाम क्या होता है? ऑप्शन होल्डर या ऑप्शन बायर, ऑप्शन राइटर या ऑप्शन सेलर। डिफरेंस लिखना, डिफरेंस लिखने के लिए आता है। फर्स्ट, इसके पास क्या होता है? राइट बट नॉट ऑब्लिगेशन। और इसका क्या हो जाएगा सर? सर इसकी तो ड्यूटी है, यस, तो इसको क्या बोलेंगे? ऑब्लिगेशन but not right. Second, इसको एडवांस में क्या देना पड़ता है? Premium. And option premium is to be paid in advance. और इसको क्या जमा करना पड़ता है? Margin money. Margin money is required to be deposited at stock exchange. Point number 3, difference कर रहे थे, इसका प्रॉफिट क्या हो सकता है? अनलिमिटेड। और मैक्सिमम लॉस कितना हो सकता है? बीस रुपए, बीस रुपए मतलब premium amount, unlimited profit. Is premium amount, unlimited loss. And maximum profit is premium amount. ये क्या चाहेगा? लव्स वॉलेटिलिटी। और ये क्या चाहेगा? Hates volatility.
तो आज की क्लास के लिए बहुत है, आज काफी लंबी क्लास चलेगी। एक्चुअली बेसिक चीजें समझानी थी ना सर, अभी भी कॉल ऑप्शन पुट ऑप्शन आपने समझाया तो वो अगली क्लास में हो जाएगी। अच्छा, आज तो पूरा झेला आपने, थ्योरी है बेटे, और थ्योरी मुझे कवर करवाना पड़ेगा। कल की क्लास से पक्का कैलकुलेटर लगेगा, कैलकुलेटर लेके आओगे और कैलकुलेटर लेकर ही बैठोगे, क्योंकि आज थ्योरी लिखना था। जनरली टीचर्स थ्योरी नहीं लिखवाते हैं, उतना इंपॉर्टेंट नहीं, और बच्चे बोर भी हो जाते हैं। प्लीज मेरी मजबूरी है, मुझे थ्योरी लिखवाना पड़ेगा, मुझे याद करवाना पड़ेगा, नहीं तो आपके वो चार-चार नंबर के क्वेश्चन नहीं हो पाएंगे। और मेरी कोशिश ये रहेगी कि जब अगली बार लिख पाओ, इसको रटना ना पड़े, नहीं तो याद करना पड़ेगा सर, इसको रटना ना पड़े। एक बार हो गया तो याद रहा, एक बार थोड़ा सा रिवीजन कर लोगे घर जाकर तो शायद चारों पॉइंट याद हो जाएंगे आपको। कोशिश करना, मुझे ऐसा लगता है याद हो गए होंगे, या घर में एक दो बार पढ़ोगे तो याद हो जाएंगे। इंपॉर्टेंट शॉर्ट नोट आ सकता है चार नंबर का, टेक्निकल लैंग्वेज है डेरिवेटिव की, और पहला टॉपिक डेरिवेटिव ही उठाया। तो आज के लिए बहुत है, आ, याद रखोगे, रिवीजन करके आओगे, क्योंकि अगली क्लास में सब रिकॉल करवाऊंगा मैं सारी की सारी चीजें, तभी हम लोग आगे बढ़ेंगे। Thank you, thank you so much, bye bye.